आत्माओं को जने तेरी द्या किया ती अवश्यकता यदि हम ख्रिस्त में मार चुके हैं यदि हम ख्रिस्त में मार चुके हैं तो उनकी संग जीएंगे जीएंगे हम जीएंगे क्योंकि इस प्रभुजी उठे हैं क्योंकि इस प्रभुजी उठे हैं इसे लिए हम भी जीएंगे जीएंगे हम जीएंगे इससे लिए हम भी जीएंगे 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 अम जीएंगे यदि हम अधर यसे काश्ट सहें तो उनकी संग राज करेंगे तो उनकी संग राज करेंगे हम राज करेंगे आंति मतु रही बचते ही आंति मतु रही बचते ही चन भर में हम बदल जाएंगे चन भर में हम बदल जाएंगे क्योंकि हमारा विनाशी बदल क्योंकि हमारा विनाशी बदल रूपन योले अमर बनिगा अमर बनिगा वह अमर बनिगा रूपन योले अमर बनिगा पिता और पुत्र पुत्र आत्मा की महिमा हो दिमेथी अब भरिनंद काल कस्तार ही गया याद कर बिंती क्योंकि है क्योंकि है याद कर किया कभी सुनने में नहीं आये कि कोई तेरे पास दौडा के तेरी बिंतियों की सहायता खोज के और तुस्ते असाहय छोड़ा गया हो हे कौारियों की कौारी है मेरी मा मैं इस यासरे से मैं तेरे पास दौडाती और तेरे आगे कराते हुए पापी की समान खड़ी तु हे परमेश्वर की बचन की मा मेरी बिंतियों को अस्विकार मत कर लेकिन दया से सुन और पूरा कर आं तेरी सरन में हम दो उड़ाते हैं, हेश्वर की पोईतर मा, हम अपनी जर्रत में जो बिंती करते हैं, उसको अस्विकार मत कर, लेकिन दया से सुन और पूरा कर, आमेन पूरा कर, आमेन दया से सुन और पूरा कर, आमेन दया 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 कर, आमेन द अबाब होगा मृतकूं की आत्माओं के लिप राथना कर संत मरिया इश्वर की पोई टरमा मृतकूं की आत्माओं के लिप राथना कर कुमारियों की पोईत्र कुमारी मृतकूं की आत्माओं के लिप राथना कर संत माइकेल संत गाब्रियल संत रफायल सब पोईतल दूतों और संतो संत योहन बब्तिस्ता संत योसेप सब पुर्खों और नभियो संत पेत्रूस संत पौलूस संत अंध्रियस संत योहन सब प्रेडितों और सुसमचार लिखा को प्रभू के सब सिस्यो सब पोईत्र निर्दोस बाला को संत इस्तेवन संत लोरेंस संत भिंसेंट संत लहु गवाहों संत सिल्वेस्टर संत ग्रेगोरी संत अगुस्टीन सब प्रोहितों महा प्रोहितों और पाप मोचकों हैं तो जल्दी करेंगे समय नहीं है और बहुत लंबी पंती है समों को मौका देना है इसले आप प्राटना पंती में ही करते आई और यहां की वालिसपर्स किजिए और दुष्रों को मौका देजिए अधिक समय के आभाव है संत फोटों किरिप्या ना लें खड़े होकर किरिप्या फोटों किरिए फोटों किरिए प्राटना प्रोहितों और बेदी सेवकों कि आत्माओं के लिए साथ नकर सब संट मेरी मगदलेना, संट अगथा, संट लुसिया, संट अगनेस, संट सिसिलिया, संट अनस्तासिया, कुँए आत्माओं के लिए पराथना कर, ईश्वर के सब संतो खिरिस्ट के प्रतिग्याओं के योग्या बन जाएं, हम पराथना करें, हे इश्वर सारी मनुस जाती के स्षिष्टी करता और मुक्ती दाता सुधग अगनी की सारी आतमाओं को उनके सब पापों से मुक्त कर हमारी प्राथनाओं के द्वारा उने छमा प्रदान कर हे परमपावन ईश्वर, जो मृतियों के द्वारा इस संसार से बिदाल ले चुके हैं, उनके पापों के लिए उन्हें छमा प्रदान कर, उनकी आत्माओं को तेरे पुत्र प्रभु येशु के मुल्यवान रक्त से धोकर, निर्मल बना और उन्हें स्वर्ग राज में हुत्रे साथ है, जिन्ने देरे का दो अधे संत मरिया परमेश्वर की मा प्रातना कर, हम पापियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय आमिन, प्रणाम मरिया, जर्सन करने वाले ध्यान देंगे, आप जैसे पंक्ती में रहते हैं, प्रातना करते आईए, जैसे आप पहुं हुद्धा ने आ रहे हैं, प्रातना करते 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 हैं, प्रातन नहीं ले बो सोना रुपा मोती नहीं जबू भीना दिया बती मोई तुई जबू भीना दिया भीना मिरा भे रहाई सुन्दर काया मटी में मिल जबू डाया हरे इनको दिना उड़ी चली जा बूदया हाई रे हाई सुन्दर का या मटी में मिल जा बूदया हाई रे हाई पीरिती जोडा लो मैं संसार से मोई हे राए गेलो अपन मसी से पीरिती जोडा लो मैं संसार से मोई हे राए गेलो अपन मसी से पुछाते खोजाते उड़ी चली जा बूदया हाई सुन्दर का या मटी में मिल जा बूदया हाई रे हाई एको दिना उड़ी चली जा बूदया हाई रे हाई सुन्दर काया मती में मिल जाबो दया है रे हाई भुल जाबो दुनिया किरमाया के छोड़ जाबो सुन्दर अपन काया के भुल जाबो दुनिया किरमाया के छोड़ जाबो सुन्दर अपन काया के हरी अर दुनिया में खोई बोदया है रे हाई सुन्दर काया मटी में मिल जा बोदया है रे हाई एको दिना उड़ी चली जा बोदया है रे हाई सुन्दर काया मटी में मिल जा बोदया है रे हाई परमिश्वर की स्टूति आप लोगों का उत्तर होगा हम तेरी स्टूति करते हैं हे पिता परमेश्वर तु सर्वशक्ति मान है, तेरी स्थूति करते हैं हे पिता परमेश्वर तु परम पावन है, तेरी स्थूति करते हैं हे पिता परमेश्वर तु महान और सर्वोच है, हम तेरी स्थूति करते हैं हे पिता परमेश्वर, तुने हर मानों को अपना प्रती रूप बनाया, हम तेरी स्थूती करते हैं। हे पिता परमेश्वर, हम पापियों को बचाने के लिए, तुने अपने पुत्र येशु को हमारे बीच में भेजा, हम तेरी स्थूती करते हैं। हे प्रभु येशु तु हमारा मुक्तिदाता परमेश्वर है, हम तेरी स्थूती करते हैं। हे प्रभु येशु तुने हम सबके पापों का बोज अपने उपर उठा लिया, हम तेरी स्थूती करते हैं। हे प्रभु येशु तु पिता की दाहिनी और विराजमान है, हम तेरी स्थूती करते हैं। हे पवित्रा आत्मा तु परमेश्वर को अब्बा कहकर पुकारने की क्रीपा हमें देता है, तेरी स्तूती करते हैं हे पवित्रा आत्मा तु हमें पवित्रता की राह पर ले चलता है, तेरी स्तूती करते हैं हे पवित्रा आत्मा तु अपने दासों को इश्वरिय सामर्थय प्रदान करता है तेरी स्थूती करते हैं सब बातों के लिए हम इश्वर को धन्याबाद देंगे आपका उत्तर होगा हे प्रभू हम तुझे धन्याबाद देते हैं हे प्रभू हम तुझे धन्याबाद देते हैं सब प्रकार की विपतियों के लिए हे प्रभू हम तुझे धन्याबाद देते हैं सारी कमजोरियों के लिए हे प्रभू हम तुझे धन्याबाद देते हैं सारे रोगों के लिए हे प्रभु हम तुझे धन्यवाद, सब असफलताओं के लिए हे प्रभु हम तुझे धन्यवाद, हमें पुनुरुथान प्रदान करने के लिए हे प्रभु हम तुझे धन्यवाद, अंधकार की शक्तियों से हमें छुडाने के लिए हे प्रभु हम तु हमारे संकटों में हमें साथ देने के लिए ये प्रभू हम तुझे धन्यावाद हमारी दुरबलताओं को अपने उपर उठा लेने के लिए हम प्रभू हम तुझे धन्यावाद देते हैं हमें हर बंधन से आजाद करने के लिए प्रभू हम तुझे धन्यावाद देते हैं हमे शांती प्रदान करने के लिए कि प्रभु हम तुझे धन्यावाद देते हैं दिब्य संरक्षन के लिए प्राथना आप लोग दुहराते जाए तुम जो सर्वोज के आश्राय में रहते और सर्वशक्तिमान की छत्रचाया में सुरक्षित हो तुम प्रभु से यह कहो तु ही मेरा सरन है मेरा गड़ मेरा ईश्वर तुझ पर ही भरोसा रखता हो वा तुम्हें बहलिय के फंदे से घातक महामारी से चुड़ाता है वा अपने पंक फैला कर तुमको ढख लेता है तुम्हें उसके पैरों के नीचे शरनस्थान मिलता है उसकी सत्य प्रतिग्यता तुम्हारी ढाल है झाल कि उनस्था रखता है ह्चास भाल दुम्हें प्रत्वाः झाल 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 एक दिन हम जाएंगे स्वर्ग्राश सच देशा मार्ण मरी आपको देखने हमारी प्रेमी बाद स्वर्ग्राश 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 एक दिन हम जाएंगे मरी आपको सदा वीचे में देखेंगे आसरा इस प्रित्वी में मरी आ है हमारा हमारी संकट में वह करती है रख्षा स्वर्ग्राश स्वर्ग्राश एक दिन हम जाएंगे मरी आपको सदा वीचे में देखेंगे प्रित्वी परतु सदा ग्रीपा पुर्टी मरी आ सर में तेरी आत्मा ओ कैसे चामती सर्ग्राश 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 एक दिन हम जाएंगे मरी आपको सदा वीचे में देखेंगे संद्य योहन रजिसु समाचार अधिया 14 पद संख्या एक से तीन में हम पाते हैं तुम्हारा जी घबराई नहीं इस्वर में विश्वास करो और मुझ में भी विश्वास करो मेरे पिता के यहां बहुत से निवास स्थान है यदि ऐसा नहीं होता तो मैं तुम्हें बता देता क्योंकि मैं तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंद करने जाता हूं मैं वहाँ जाकर तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंद करके करने के बाद फिर आऊंगा और तुम्हें अपने यहां ले जाऊंगा जिससे जहां मैं हूं वहाँ तुम भी रहो आईए इसी पर विश्वास करते हुए हम ये गाना गाते हैं गाना नंबर एक द्वानी तेरी सुनता हूं आरात अबीन भै मैं खो सात्रान उसलहु से जो खुरू से बहता है मैं आता तेरी पाँ ही प्रभु की पाँ मैं दो हुजी अपने लहु से जो खुरू से बहता है तु मेरा सब कुछ है मैं हूँ बेचार तु मेर लिए कृपा से सुधता का देने हार मैं आता तेरी पाँ ही प्रभु कृपा मैं दो मुझे अपने लहु से जो खुरू से बहता है तु आप भी देता है त्राण मुझ बेचारे को और आपने साह सोर कर ल्या भाग मेरा नितने थो मैं आता तेरी पाँ ही प्रभु कृपा मैं दो मुझे अपने लहु से जो खुरू से बहता है ही पिता परमेश्वर तु करूना केम अनुकम पाके धनी एवं दया सागर है अपनी दया एवं अनुकम पाके करन तु हमारे स्वेर्गिये कार्डिनल पी दिलिस्पोर तुपो की तुपो की सारे अप्रायत खतम कर तु उनकी आत्मा को आना शांती प्रदान कर तथा उनके दुखित परिवार जनों को दिला सायं सांत्वाना दे हमारे प्रभु प्रिश के दुआरा आमें गान नंबर आठारा तुछो सीघ्री method तुच्छो सीघ्री method थिअ मैं अभी थिजियर पुचाती पॉचाती रुडी चली जब भरी हाई सुदर काया माटी में बिल जब भरी हाई पुजिना रुडी चली जब भरी हाई सुदर काया माटी में बिल जब भरी हाई पुजिना रुडी जब भरी हाई पुजिना रुडी जब भरी हाई पिता और पुटर और पुटर आत्मा की महिमा हो पिता और पुटर और पुटर आत्मा की महिमा हो जैसे वह आदी में थे अवरन रुटर पुटर पुटर आत्मा की महिमा हो पिता व मुट प्यार संट जोसेफ व महिल पुटर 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 और पुटर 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 तो के महिमा हो मरे वे विश्वासं की आत्मा है मरे वे विश्वासं की आत्मा है कुरूश का चिन उत्रा और वोईत्रा आत्मा की नाम पर कि आत्मा की आत्मा की आत्मा की आत्मा है कि आत्मा ? याँ आत्मा कुमा हमेव़ क्पाल झाल इता है इता झाल आपी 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 इता झाल आपी जापी कर सकते हैं प्रणिक हो प्रें को प्राफंच लुक्षा जोगी है पिता और पुत्र पहुत्र आत्मा की नाम पर आमेंश्म पिता और पुत्र पहुत्रात्मा की बढाई वह जोय। आपने तेरा नाम बत्र किया जावे तेरा राच्या तेरे इख्छा जैसे सर्ग में है वैंसे स्वित्य पर्फिपूरी हो हमारा प्रति दिनका हार आज में दे और मारे प्राध्मेर जल्शे हम दे अपने प्राध्म को शमागते हैं मुक्ति दिलाए सुना सांती दिलाए सुना मुक्ति दिलाए सुना सांती दिलाए सुना ये सुनया का गरा सागर ये सुनया का गरा सागर ये सुए दाता महा ये सुए दाता महा मुक्ती दिलाए सुना, सांती दिलाए सुना, मुक्ती दिलाए सुना, सांती दिलाए सुना, चरनी में तूनी जनम लिया आए सूँ चरनी में तूनी जनम लिया आए सूँ सुली पे किया विसरा सुली पे किया विसरा सुली पे किया विसरा सुली पे किया विस्टरा मुक्ती दिलाए सुना सांती दिलाए सुना मुक्ती दिलाए सुना हम सब की पापों को मिटाने हम सब की पापों को मिटाने ये सुवा बलिदा ये सुवा बलिदा ये सुवा बलिदा ये सुवा बलिदा मुक्ती दिलाए सुना सांती दिलाए सुना मुक्ती दिलाए सुना सांती दिलाए सुना प्रेरितों का धर्म सार से जीवते सर पर गए और सर शक्ति मां बिताई तर की दायने और बेढ़ें वहां से जीवतों अम्रत्र को का नयाई करने आरे गए मैं परत्रात्मा पर परत्रकात्त करिश्या धरलियों के संबंद, पापों की शमा, देह के प्रुथान, अनंतिशीवन बर्मीर अस्वास करते हूँ, आमेन पिता और पुत्र पवत्रात्मा की बढ़ाई होए जैसे वादी में थी, अब हैन काल तक सदारी की, आमेन हे पिता हमारे तु जो स्वर्ग में है तेरा नाम पाउत्र किया जावे तेरा राज जियावे तेरी च्छजे से स्वर्ग में है वो इसे स्प्रीथी पर भी पूरी हो हमारा प्रतिन का हार आज हमें डे और हमारे प्राध में समा कर जैसे हम भी अपने प्राध्यों को समा करते हैं और हमें परीचा में ना ढालते अप्रतौराइश से बचा, आमेन प्रशा मरिया कृपा से पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत विस्त्रियों में और धन्यत तेरे गर्ब का फल ये सूँ ये संद मरिया पनेशर की मा प्रात्ना करम पापयों के लिए अब और हमारे बनने के समय आमिन प्रणाम मरिया की पासे पून प्रभु तेरे साथ है धन्यति इस्त्रियों में और धन्यतेरे गर्प का फल ये सूँ प्रणाम मरिया की पासे पून प्रभू तेरे साथ धन्यति इस्त्रियों में और धन्यतेरे गर्प का फल ये सूँ प्रणाम मरिया की पासे पून प्रभू तेरे साथ पिता और पुत्र अपवित रात्मा की बढ़ाई होए जैसे वादि में थी आप हरना का सदा रेगे आमे हे मेरे येशू हमारे सभी बापों की शमा करने रखे अभी से हमें बचा सभी आत्माओं को सर क्यों ले चल विसेश करना आत्माओं को उच्छने तेद्या की अदिया सकता है मेहिमा का पहला वेद ये समुर्दों में से जी उठते हैं आईए हम परम दयालू और करुना में पिता इस्वर से प्रात्ना करें पिता तु अपनी दया एवम करीना करुना से स्वर्द्य काडिनल तेले स्वर्पी टुपो की आत्मा को अनन्द शान्ति प्रदान कर और उनके परिवार जनौ तथा समस्त कलिस्या को सांतवाना प्रदान कर हे पिता हमारे तु जो स्वर्द में है तेरा नाम पॉट्र किया जावे विर्द आज शियावे तेरी चाज़र से स्वर्द में है वैसे स्पृत्ती पर भी पुरी हो हम रहार प्रदेन का हाट आज में दे और मारे प्राथ हमेश मा कर जैसे हम भी अपने प्राथियों को शमा करते हैं और में परिक्षा में ना डाल दें दुरह से बचा आमें प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्य तुस्ट्रियों में और धन्य तेरे गर्भ काफल ये सू हे संद मरिया परमेश्र की माफ रात ना कर पापयों के लिए अब और मारे बढ़ने के समय आमें प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्य तुस्ट्रियों में और धन्य तेरे गर्भ काफल ये सू हे संद मरिया परमेश्र की माफ रात ना कर पापयों के लिए अब और मारे बढ़ने के समय आमें प्रणाम मर्या कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने तुस्त्रों में और धने तेरे गर्भ का फरीज सूँ एस अंधमा मर्या परमेशा की माफ्राद ना कर भापने के लिए आप और हमारे बढ़ने के समया हूं प्रणाम मर्या कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने तुस्त्रों में और धने तेरे गर्भ का फरीज सूँ प्रणाम मर्या क्रिपासे पूर्ण ट्रभू तेरे साथ है धने तेरे गर्ब का फले सू प्रणाम मर्या क्रिपासे पूर्ण ट्रभू तेरे साथ है धने तेरे गर्ब का फले सू हे संत मरिया परमेशर की मा प्रातना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने की समय आमिन प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्य तो इस्त्रियों में और धन्य तेरे गर्द का खले सू हे संद्मा मरिया परमेशर की मा प्रात्ना कर हम पापियों के लिए अबर हमारे मरने के समय आमिन प्रणा मरिया कृपासे पूर्ण प्रभु तेरे साथ है धने तुस्त्रियों में और धने तेरे गड़ का फरेशू हे संत्मा मरिया परमेशक की मा प्रातना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमिन प्रणाम मरिया कृपा से पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने तो इस जो में और धने तेरे गड़ का फल ये सू प्रणाम मरिया के पासे पूर्ण ट्रव तेरे साथ है धन्य तो इस्ट्रियों में और धन्य तेरे गड़ का फल ये सू पिता और पुच्र और पज़ आत्मा की महिमा हो जैसे वहादी में दिया प्रणा का सारे हैं हे मेरी एशू मारे सबी पापों की शमकर नरक एगनी सह में बचा सबी आत्माओं को सर क्यों लेजर विसे इस सरनात्माओं को जरी ते दिया के अतिया वर्शकता है गाना नमबर आठ अनत जीवन पानी के लिए प्रभू मैं तेरे पास आया हूँ जीवन दान दे दे मुझे अनत जीवन पानी के लिए प्रभू मैं तेरे पास आया हूँ जीवन दान दे दे मुझे अन्धों को तुने ये सुद्रिश्टी दान दिया ये अनल सूप पाने के लिए अनत जीवन पाने के लिए प्रभू मैं तेरे पास आया हूँ जीवन दान दे दे मुझे लाच रुस को तुने ये सुद्रिश्टी दान दिया ये जीवन सूप पाने के लिए अनत जीवन पाने के लिए प्रभू मैं तेरे पास आया हूँ जीवन दान दे दे मुझे जीवन दान दे दे मुझे पापियों को तुने ये सुच मादान दिया ये अनत सूप पाने के लिए अनत जीवन पाने के लिए अनत जीवन पाने के लिए जीवन दान दे दे मुझे दूसरा भेद ये सु स्वर्ग चड़ते हैं इस भेद में हम स्वर्ग ये काडिनल तेलसफोर पीट पो के सुन्दर जीवन के लिए पिताई इश्वर को धन्यावाद देते हुए समस्त कलिसिया के लिए प्राथ ना करें पिताई इश्वर उन पर आसिस और क्रिपा प्रदान करें ये पिता हमारे तुझे स्वर्ग में है तरा नाम पेतर क्या जावे तरा रा जावे तिरी छजे स्वर्ग में है वैसे स्विती पर भी पूरी हो हमारा प्रती दिन का हार आज चमे दे और हमारे प्राध हमें शमा कर ज़से हम भी अपने प्राधियों को शमा करते हैं और हमें परिच्छा में ना डालत दुभराई स सूच आमें पर नाम मरिया किरपासे पूर्ण प्रहु तेरे साथ है धन्या तुष्ट्रों में और धन्या तेरे गरब का फल एसू हे संत मरिया परमेश्र की मा प्रात्ना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मिरने के समय आमेन परना मरिया किरपासे पून प्रभुतरे साथ है धन्य तु इस्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू हे संत मरिया परमेश्र की मा प्रात्ना करंपाप्यों के लिए अब और हमारे मन्ने के समय आमेन परना मरिया किरपासे पूर्ण परहुतरे साथ है धन्य तुष्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू हे संत मरिया परमेशर की मा परातना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमिन परना मरिया किरपासे पून प्रहू तरे साथ है धन्य तो इस्तरों में और धन्य तेरे गरब का फलेसू परना मरिया किलपासे पूर्ण परहु तरे साथ है धन्य तुष्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू परना मरिया किलपासे पूर्ण परहु तरे साथ है धन्य तुष्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू परना मरिया किलपासे पूर्ण परहु तरे साथ है धन्य तुष्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू पिता पुतर आत्मा कि महीमा हो जैसे वादी में तिया अफ्रन पात्त सदा रहेगी आमें हमारे सभी पापों की शमा करने रहे कि अगनी समें बच्चा सभी आत्माओं को सरक्यों लेचल विसेश करना आत्माओं बोजनी तेरे दिया कि अतिया वशक्ता है गाना नमबर बारा यदी हम ख्रीस्त में मर चुके हैं तो उनके संग जीएंगे जीएंगे हम जीएंगे तो हमने के संग जीएंगे जीएंगे हम जीएंगे क्योंकी ये सुप्रबुजी उठे हैं क्योंकी ये सुप्रबुजी उठे हैं इसलिए हम भी जीएंगे जीएंगे हम जीएंगे इसलिए हम भी जीएंगे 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 हम जीएंगे जीएंगे ये दि हम धैर्य से करस्ट सहे यदि हमें धैर्य से करस्ट सहे तो उन्हें के संग राज करेंगे हमें राज करेंगे तो उन्हें के संग राज करेंगे राज करेंगे हमें राज करेंगे अंति मतुरही बजते ही चन भर में हम बदल जाएंगे बदल जाएंगे हम बदल जाएंगे चन भर में हम बदल जाएंगे क्योंकि हमार विनासी बदन रूप नयाले अमर बनेगा रूप नयाले अमर बनेगा रूप नयाले अमर बनेगा इस भेद में हम स्वर्ग ये तिलस फर्पी टुपो की आत्मा सांती के साथ साथ सुधा कगनी की दुखित आत्माओं के लिए प्राथना करें पिता ईश्वर उन्हें भी स्वर्ग राज में प्रावेश पाने दें ए पिता हमारे तुजो स्वर्ग में है तेरा नाम पॉज़ किया जाए तेरा राज शी हावे तेरे इच्छ़स वस्वर्ग में है वैसे स्पृति पर भे पूरी हो हमारा प्रति दिन का हाराज में दे और हमारे प्राथ हमें शमा कर जैसे हम भी अपने प्राथियों को शमा करते हैं और हमें परिश्णा में ना डाल प्रदुग्राइस के बचा में प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत इस्जों में और धन्यत तेरे गर्भ का फलेशू हे संद्मा मरिया प्रमेशक की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब हमारे बनने के समय आमिन प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत इस्जों में और धन्यत तेरे गर्भ का फलेशू हे संद्मा मरिया प्रमेशक की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब हमारे बनने के समय आमिन प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत इस्जों में और धन्यत तेरे गर्भ का फलेशू हे संद्मा मरिया प्रमेशक की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब हमारे बनने के समय आमिन प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत इस्जों में और धन्यत तेरे गर्भ का फलेशू हे संद्मा मरिया प्रमेशक की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब हमारे बनने के समय आमिन प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत इस्जों में और धन्यत तेरे गर्भ का फलेशू हे संद्मा मरिया प्रमेशक की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब हमारे बनने के समय आमिन प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्यत इस्जों में और धन्यत तेरे गर्भ का फलेशू हे संद्मा मरिया प्रमेशक की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब हमारे मरने के समय आमिन प्रणाम म्रिया क्रिपास पूर्ण टरभू तेरे साथ है धनिय तरस्चों में और धनिय तेरे गर्ब का फल्ये सूँ प्रणाम म्रिया पर मेश्व की मा परातना कर हम पाप्यों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमें प्रणाम मरिया कृपा से पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्या तस्चों में और धन्या तेरे गर्ब का फलिये सूँ प्रणाम मरिया कृपा से पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्या तस्चों में और धन्या तेरे गर्ब का फलिये सूँ प्रणाम मरिया कृपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धन्य तो इस्ट्रियों में और धन्य तेरे गर्ब का फलिये सू प्रणाम के लिए फैसे प्रणाम की महीमा हो जैसे वादी में थे अबरन का दसला रहे गिया में हे मेरे येशू हमारे सभी पापों की शमा कर नरक यगनी सह में बचा सभी आत्माओं को सरक्यों लेचर विसेश करना आत्माओं को जिनी दे दिया किती आवश्च रखता है गाना नमबर पास जीवन ड़हर ये सुहे के मौ जीवन ड़हर मसीहे के मौ ड़हर ड़हर ले चले ला जीवन ड़हर ये सुहे के मौ जीवन ड़हर मसीहे के मौ ड़हर ड़हर ले चले ला प्रभू ये सुहे लारे स्वरक दूरा मौ जीवन ड़हर ले चले ला प्रभू ये सुहे लारे स्वरक दूरा मौ जीवन ड़हर ले चले लारे जीवन डहर ये सुहे के मौर जीवन डहर मासिह के मौर डहर डहर ले चले ला डहर डहर ले चले ला प्रभु ये सु कहे लारे मार सत्य जीवन मोहे हे को प्रभु ये सु कहे लारे मार सत्य जीवन मोहे हे को जीवन डहर ये सुहे के मौर जीवन डहर मसिह के मौर डहर डहर ले चले ला डहर डहर ले चले ला प्रभु ये सु कहे लारे बला चर्वाह मोहे हे को प्रभु ये सु कहे लारे बला चर्वाह मोहे हे को जीवन डहर ये सुहे के मौर जीवन डहर मसिह के मौर डहर डहर ले चले ला डहर डहर ले चले ला प्रभु ये सु कहे लारे जीवन कर जोती मोहे हे को प्रभु ये सु कहे लारे जीवन कर जोती मोहे हे को जीवन डहर ये सुहे के मौर जीवर डहर मसीह के मौर डहर डहर ले चलेला डहर डहर ले चलेला जो था वेद मरिया स्वर्ग में उठा ली जाती है आईए हम इस वेद में जो भी विश्वासी दूर दराज से यहां स्वेर ये काडिनल तेले स्पोर पी टुपो का दरसन करने तथा उनकी आत्मा शांती के लिए प्रात्ना करने आए है पिता ईश्वर हम उन्हें तेरे हाथों शौपते है तू उनके यहां तक आने और यहां से वापस धर पहुचने में उनकी मदद कर यात्रा में तू उनके साथ रह जा हे पिता हमारे तू जो स्वर्ग में है तेरे नाम पौत्र किया जाए तेरे राज जी आवे तेरे इच्छा जोसे स्वर्ग में है वैसे स्पृति पर भी पूरी हो हमारा प्रति दिन का हा राज हमें दे और हमारे प्राद में छमा करते हैं जैसे हम भी अपने प्रादियों को छमा करते हैं आरम प्रक्षामे नारा प्रांतु वैसुच आमे प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने है तुस्ट्रों में और धने है तेरी गर्भ का फलेशू प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने है तुस्ट्रों अधने तेरे गर्ब का फल ये सूर्च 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 अधने तेरे गर्ब का फल ये प्रभु तेरे साथ है धने तुस्चों में और धने तेरे गर्ब का फली सू प्रणाम मरिया कृपा से पूर्ड प्रभु तेरे साथ है धने तेरे गर्ब का फली सू प्रणाम मरिया कृपा से पूर्ण प्रभु तेरे साथ है धने तुस्चों में और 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 धने तुस्चों म और धने तेरी गर्ब का फलिये सू प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने तस्जोमी और धने तेरी गर्ब का फलिये सू प्रणाम मरिया क्रिपासे पूर्ण प्रभू तेरे साथ है धने है तुष्ट्रियों में और धने है तेरे गर्ब का फल येसू पता और पुट्र और पुट्र आत्मा की महीमा हो है मेरी येसू हमारे सभी पापों की श्रमा कर मेरे कैगनी सर में बचा सभी आत्माओं को सर क्यों लेचतर इसे सर्मा आत्माओं को जिन्हें तेरे दिया के दियाओ शक्ता है गाना नमबर तीन एको दिन न उड़ी चले जब बूदया है रेहा सुन्दर काया मटी में मिल जब बूदया है रेहा इको दिना उड़ी चले जब बूदया है रेहा सुन्दर काया मटी में मिल जब बूदया है रेहा निले भू सुना रुपा मुतिया नीजब बिना दिया बतिया निले भू सुना रुपा मुतिया नीजब बिना दिया बतिया मुनी जब बिना दिया बिना बेरा है रेहा सुन्दर काया मटी में मिल जब बूदया है रेहा एको दिना उड़ी चले जब बूदया है रेहा सुन्दर काया मटी में मिल जब बूदया है रेहा पीरी ती जुडा लो मुई संसान से मुई हे रागे लो अपन मसे से पीरी ती जुडा लो मुई संसान से मुई हे रागे लो अपन मसे से पुछा ते खो जते उड़ी चले जब बूदया है रेहा सुन्दर काया मटी में मिल जब बूदया है रेहा सुन्दर काया मटी में मिल जब बूदया है रेहा पाल स्वाभेत मरिया स्वर्ग मेरानी का मुखुट पाती है आईए हम स्वर्ग काडिनर पी तिल स्फोर की आत्मा शांती के लिए प्रात्ना करें साथ ही साथ हम सभी विश्वासी अपने अपने भला मरन के लिए प्रात्ना करें फिर पिता हमारे तुझो स्वर्ग में है तेरा नाम प्रत्र की आज़ा तिरा राज्च्या वे तेरी इशाद जिसे स्वर्ग में है वैसे स्प्रिधी पर भी पूरी हो हमारा प्रतिन का राज्च्पे ले और हमारे प्राध्यों पर नाम मरिया प्षके पासे पून पर हुट रे सात है धन्य तो इसे तरहों में और धन्य तो दो है तेरे गरपका फली ह सूथ ते संत मर्या परमेशर की आदाना करम पात्वज oh अबर हमारे मरने के समूछ अमें, परना मर्या किर पासे पून प्रभु तरे साथ है धन्य तुष्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू हे संथ मरिया परमेश्रकी मा प्रात्ना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमिन प्रभु तरे साथ है धन्य तुष्ट्रों में और धन्य तेरे गरब का फलेशू हे संथ मरिया पर मेशर की माफ रातना करंपाप्यों के लिए अब हमारे मर्ने के समय आमिन परणा मरिया किरपा से पून परभू तरे साथ है धन्या तिस्ट्रों में और धन्या तेरे गरभ का फले सु हे संद मरिया परमेश्र की मा प्रात्ना करम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय आमिन परना मरिया किल पासे पून परहुतरे साथ है धन्या तुष्ट्रों में और धन्या तेरे गरब का फले सू परना मरिया किरपासे पून परहुतरे साथ है धन्यत इश्ट्रोंग में और धन्यत तेरे करप का फलेशू परना मरिया किरपासे पून परहुतरे साथ है धन्यत इश्ट्रोंग में और धन्यत तेरे करप का फलेशू परना मरिया किरपासे पून परहुतरे साथ है धन्यत इश्ट्रोंग में और धन्यत तेरे करप का फलेशू परना मरिया किरपासे पून परहुतरे साथ है धन्यत इश्ट्रोंग में और धन्यत तेरे करप का फलेशू परना मरिया किरपासे पून परहुतरे साथ है धन्यत इश्ट्रोंग में और धन्यत तेरे करप का फलेशू हमारे सभी बापों की शमा करने रख्यग्नी सह में बचा सभी आत्माओं को स्वर्क और लेचर विसेश करना आत्माओं को जिनी तेर दिया कियती आवशिकता है गाना नमबर चाथ एक दिन हम जाएंगे स्वर्ग्रा सच्दे समाना मरिया को दिखने हमारी प्रेमी माँ स्वर्ग्रा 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 एक दिन हम जाएंगे मरिया को सदा विजय में देखेंगे आस्रा इस प्रित्वी में मरिया है हमारा हमारी संकट में वा करती है रख्षा स्वर्ग्रा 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 एक दिन हम जाएंगे मरिया को सदा विजय में देखेंगे प्रित्वी परतु सदा ग्रीपा पुर्टी मरिया सर में तेरी आत्मा वो कैसे चामती स्वर्ग्रा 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 एक दिन हम जाएंगे मरिया को सदा विजय में देखेंगे संद योहन रजिसु समाचार अध्या चोदा पद संख्या एक से तीन में हम पाते हैं तुम्हारा जी घबराई नहीं इस नहीं होता तो मैं तुम्हें बता देता क्योंकि मैं तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंद करने जाता हूँ मैं वहाँ जाकर तुम्हारे लिए इस्थान का प्रबंद करके करने के बाद फिर आओंगा और तुम्हें अपने यहां ले जाओंगा जिससे जहां मैं हूँ वहाँ तुम भी रहो आईए इसी पर विश्वास करते हुए हम ये गाना गाते हैं गाना नमबर एक प्रबंद करते हुए इस्थान का प्रबंद करते हैं आता अभी नभे मैं खोड़ता तरान असलों से जो कुरू से बलता है मैं आता तेरे पास ही प्रभुक्री पाप मैं दो ओ मुझे अपने लहू से जो कुरू से बलता है तु मेरा सब कुछ है मैं हूँ बेचार तु मेर लिए कृपा से सुधता कदे निहार मैं आता तेरे पास ए प्रभुक्री पाप मैं दो मुझे अपने लहू से जो कुरू से बलता है तु आप भी देता है त्रार मुझ विचारी को और आन साहसोर कल्या भाग मेरा नितनी थो मैं आता तेरे पास हे प्रभुक्री पाप मैं दो मुझे अपने लहू से जो कुरू से बलता है हे पिता परमेश्वर तु करूना एवं अनुकंपा के धनी एवं दया सागर है अपनी दया एवं अनुकंपा के कारण तु हमारे स्वर्गिये कार्डिनर पी तिलिस फोर टुपो के सारे अप्राहत खतम कर तु उनकी आत्मा को अनंस शांती प्रदान कर तथा उनके दुखित परिवार जनों को दिला साय वं सांत वाना दे हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा आमें गाना नमबर आठारा तुझ्छ से मिली है जिन्दगी कैसे मेरा कहूँ प्रभु से जुड़ी है जिन्दगी कैसे तोड़ तोड़ी है बिलबड कार्डिनल तेल्सपोर पिटोपो के गाहँ वाले लोग दसन कर रहें जितने भी दसन आती है जो देखने के लिए आरे पार्तिशरी को आप जब लैन में रहते हैं तब ही आप प्रात्न करते चले आएंगे उसके जैसे हम पर पहुंचते हैं प्रिस्पस करते वे अब जगह बनाते वे निकलने के परियास करेंगे प्रभू से जुड़ी है जिन्दगी कैसे तोड़ दू जब जब मैंने तुझे को पुकारा तुने मेरी सुननी है हाथ पकड़ कर संग चल कर प्रभू ने राह दिखाई है तुझे से मिली है जिन्दगी कैसे मेरा कहो जिनको भी प्रेयर सर्विस के जिमेरारी सौपी गई है ध्यान देंगे पच्छमी दूआस से आप चले आएंगे जिनको भी प्रेयर सर्विस के जिमेरारी मिली है प्रेयर सर्विस को चलाने के लिए आप प्रात्रा सबाब को चलाने के लिए आप पक्ष्मी द्वास से चले आएंगे जो बेऊस्ताइ से आप तोड़ने के परियास्ता के लिए अब बैरिकेटिंग लगी हुई है अब बैरिकेटिंग को आप तोड़ करके विश्टी करेंगे चरनों में आकर मुझे को मिली है खुसिया प्रेम अपार तुझे से मिली है जिन्दगी कैसे मेरा कहूं प्रभु से जुड़ी है जिन्दगी कैसे तोड़ तो है ये सुकति पौत्र हरी दे तेरा राज्चि आवे मरे हुए बिश्वाशी की आत्मा परमेश्र के द्यास सांते में निवास करें आमिन मरें हुए विश्वाशी की आत्मा परमेश्र के द्यास सांते में निवास करें आमिन मरें हुए विश्वाश्यों की आत्मा परमेश्र के द्यास सांते में निवास करें आमिन पौत्र कुरूस का जिन अब जो तर्षमार्थी अभी है जो गाओं वाले हैं सगे संबंदी है आप समय ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है आप जैसा सुधा हो आप दर्षम कर सकते अभी कि अब कि अब कि अब कि अब कि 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 अब कि अब दियान देंगे कि अब कि जो भी प्रात्ना सभा चलाने वाले आपको कि कि अब पक्षमी द्वाद से आप परवेश करें कि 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 और आपके लिए अस्थान निधारित की गये मेरे देहनी और उस जगह पर आप रहेंगे कि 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 झाल झाल दिर प्रियो करें प्रियो करें बड़ प्रेड़ कॉड़ आड़ एक लुट है जड़ के लिया झाल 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 कि अभी हमारे कार्डिनल त्रेस्पर्ट पिटोपो के घ्रावाले दर्सक्राइब कर रहे हैं आज इतने भी रिष्टेदार है वो अपने समय ले सकते हैं कि अभी हमे जाओार है वो अभी कर रहे हैं मेख़ो के कर रहे हैं टिर लेख जदे का सब ते एन कि जोदिए जड़ मों प्रेख जारी जिए टिल कि जारी जड़िक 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 जड़िकर जड़िक। झाल वे लिए घपारे निड़ोता और में विडिए इटे जिए ली ली आ झाल झिडिए इटे गोता और में पंदिए जिए जिए ले एक निजड़ा और तरमांगे तोसे लाए pagar वीलें तूही देन्ावी जिडि़ जुदुदोर कोषिंध्र 1 में जुदुदुदुदुदुदुदुदेन् आदेो कर क्या है क्या है चुदुदुदुदुदुदुदूड़ partner अढ़र ओिन्गिपी इर्प्रिविभ्हान इलिफ अपिनिजोर नाहते झार नnaires और ओिन्गिपी इर्पप्रिर्विभ्हान अभी इर्पनिजोर ओ। कर दो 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 कर कर दो झाल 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 निरिस उप cries और सहायक बिश्व थेदर मसकरहनस एसे फेक्सित की ओर से इस धार्मिक अनुष्ठान तत्पश्चात दफन क्रिया में शामिन होने के लिए हारदिक स्वागत करता हूं अब मैं अती मान्यवर महाद्रमाद्यक्ष फेलिक्स टुपव को इस धार्मिक अनुष्ठान में हमारी अग्वाई के लिए शाद्र आमंत्रित करता हूं हम सब ख़ड़े हो जाएंगे पिता और पुत्र और पवितरात्मा के नाम पाद्यक्ष अमारे प्रभु यसुक्रिस्ट के क्रिपा इश्वर का प्रेम और पवितरात्मा का साचरिया आप सबों को प्राप्थो आपकी आद्मत्रित साचरिये भाई अर्बानो हम स्वरगिये महाधर्माजच तेलेसफुर काडिनल पीटोपो के दफन दफन के समारोही मिस्चा में भाग लेने के लिए यहाँ एकतर हुए हैं दफन का या मिस्चा हमारे लिए एक पवितर और गंभीर च्छन है हमारे प्रिये काडिनल को बिराई जिते समय देते हुए हम ईश्वर से करबत प्रात्मा कर रहे हैं कि उनकी आत्मा अनंत शान्ती प्रात्त करें इसके साथ साथ हम ईश्वर के द्वारा उनको दिये गए सभी वर्दानों के लिए धन्यवाद दे रहे हैं आईए हम बड़ी भक्ति के साथ इस पवितर समारोग में भाग लें अभी हम अपने सारे पापों के लिए पश्चिताब करें ताकि इस पवितर ब्रदान को योग गरीती से अर्पित कर सकें दयाय आचना के लिए हम गाना गा सकें लिए ब्रदान सकें दया करो प्रभु येशु उप्रिदाता येशु बावी है हम शेलों में आए बावी है हम शेलों में आए भुपीताता मां करो प्रभु येशु उप्रिदाता येशु प्रभु येशु उप्रिदाता येशु अपने लगु से साफ करो मुची करुना साथर मां करो करुना साथर मां करो प्रभु येशु मुपीताता येशु ब्रभु येशु मुपीताता येशु मुपीताता येशु मुपीताता मां करो सर्वशक्तिमान येश्वर हम लोगों पर दया करे और हमारे पाप छमाकर हमको अनंत जीवन प्रदान करे हम प्रात्न करे है येश्वर तुने अपने सेवक धर्माद्यक्स तेलस्फोर काडिनल पीटो पोको प्रेरितों की मंडली में गिने जाने और महा परोहित होने का गवरव प्रदान किया और अस्थान ये प्रजा का दाईत्व संपा था अब तुने उसे अपने पास बुला लिया है आयसी क्रिपाकर कि स्वरग लोग में भी उनको पुरोहितों की मंडली का सानतिया प्राप्थ हो हम या प्रात्ना करते हैं अपने प्रभु और तेरे पुत्रियस क्रिस्थ के द्वारा जो तेरे तथा पुत्रात्मा के साथ एक इश्वर होकर युगान युग जीते और राज्य करते हैं आमें आमें पहला पाठ प्रज्याग्रंथ अध्यातीन पत्संख्याएं एक से नाव तक इश्वर ने उन्हें होम बली की तरह स्विकार किया धर्मियों की आत्माएं इश्वर के हाथ में है उन्हें कभी कोई कस्ट नहीं होगा मुर्ख लोगों को लगा कि वे मर गए हैं वे उनका संसार से उठ जाना घोर विपती मानते थे और यह समस्ते थे कि हमारे बीच से चले जाने के बाद उनका सर्वनाश हो गया है किन्तु धर्मियों को शांती का निवास मिला है मनुस्यों को लगा कि धर्मियों को दंड मिल रहा है किन्तु वे अमरत्व की आशा करते थे थोड़ा कश्ट सहने के बाद उन्हें महान पुरसकार दिया जाएगा इश्वर ने उनकी परिक्षा ले और उन्हें अपने योग्य पाया है इश्वर ने घरिया में सोने की तरह उन्हें परक लिया और होम बली की तरह उन्हें स्विकार किया इश्वर के आगमन के दिन वे ठूठी के खेत में धधक्ती चिनगारियों की तरह चमकेंगे वे राष्ट्रों का सासन करेंगे, वे देशों पर राज्य करेंगे, किन्तु प्रभु ही सदा सरवदा उनका राजा बना रहेगा जो ईश्वर पर भरोसा रखते हैं, वे सत्य को जान जाएंगे जो उसके प्रति इमांदार हैं, वे बड़े प्रेम से उसके पास रहेंगे क्योंकि जिन्हें ईश्वर ने चुना है, वे क्रीपा तथा दया प्राप्त करेंगे यह प्रभु की वानिय हैं, ईश्वर को धन्याओ हुआ हुआ है में प्रभु के सामने चलता रहूंगा में जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा में जीवितों के देश में में जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा प्रभु न्याई और दयालो है हमारा इश्वर करुणा मैं है प्रभु दरिद्रों की रक्षा करता है मैंने सहे बन गया था और उसने मुझे बचा लिया मैं जीवितों के देश में तर्भु के सामने चलता रहुँगा मैं जीवितों के देश में तर्भु के सामने चलता रहुँगा यद्यपी मैंने कहा मैं अत्यंत दुखी हूँ तब भी मैंने भरोसा नहीं छोड़ दिया मैंने संकत में पढ़कर यह भी कहा था कोई भी मनुष्य बिश्वासनिय नहीं है मैं जीवितों के देश में तर्भु के सामने चलता रहुँगा मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहुँगा अपने भक्तों की मृत्यू से प्रभु को भी दुख होता है हे प्रभु मैं तेरा सिवक हूँ तेरा दास हूँ तूने मेरे बंदन खोल दिये मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहुँगा मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहुँगा दूसरा पाट हैं हम में से ना तो कोई अपने लिए ही जीता है और ना अपने लिए ही मरता है यदी हम जीते रहते हैं तो प्रभु के लिए जीते हैं और यदी मर जाते हैं तो प्रभु के लिए मरते हैं इस प्रकार हम चाहे जीते रहे या मर जाए हम प्रभु के ही है मसी इसलिए मर गे और जीवठे कि वह मृतकों तथा जीवितों दोनों के प्रभु हो जाएं हम सब इश्वर के नियायशन के सामने खड़े होंगे क्योंकि धन ग्रंथ में लिखा है प्रभु यह कहता है अपनी अमर्ता की सौगंद हर घुटना मेरे सामने जुकेगा और हर कंट इश्वर को स्विकार करेगा इससे इसपश्ट है कि हम में से हर एक को अपने अपने कर्मों का लेखा इश्वर को देना पड़ेगा प्रभु की वानी इस्वर को देखा है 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 आलेलुया आलेलुया, आलेलुया नेरे कि तागे कि पापातों आओ आरुस राज के अधिकाली बनाओ जो संसार के कानद से तुम लोगों के लिए तयार किया तयारे Alleluyah, Alleluyah, Alleluyah आर्लेटोया, Alleluyah, Alleluyah प्रभू आप लोगों के साथ हो आप्र आप्री आत्मा के साथ संत्योहन के अनुसार पुट्रसु समाचार प्रभू तेरी नहीं वागो अध्याए ग्यारह पदसंख्याएं सप्तरह से सप्ताइस बिथानिया पहुचने पर येशु को यह पता चला कि लाजरू चार दिनों से कब्र में हैं बिथानिया यरुसलेम से दो मील से भी कम दूर था इसलिए भाई की मृत्यु पर सम्वेदना प्रकट करने के लिए बहुत से यहुद्दी मार्था और मर्यम से मिलने आये थे जियों ही मार्था ने यह सुना कि येशु आ रहे हैं वह उन से मिलने गई मर्यम घर में ही बैठी रही मार्था ने येशु से कहा प्रभू यदि आप यहां होते तो मेरा भाई नहीं मरता और मैं जानती हुँ कि अब भी आप इश्वर से जो कुछ मांगेंगे इश्वर आपको वही प्रेदान करेगा येशु ने उस से कहा तुम्हारा भाई जी उठेगा मार्था ने उतर दिया विश्वास करता हूँ वह मरने पर भी जीवित रहेगा मैं जानती हूँ कि वह अंतिम दिन के पुनुरुथान में जी उठेगा येशु ने कहा पुनुरुथान और जीवन मैं हूँ जो मुझ में विश्वास करता है वह मरने पर भी जीवित रहेगा और जो कोई मुझे में विश्वास करते हुए जीता है वह कभी नहीं मरेगा क्या तुम इस बात पर विश्वास करती हो उसने उत्तर दिया हाँ प्रभू मैं ड्रिड विश्वास करती हूँ कि आप वह मसी इश्वर के पुत्र है जो संसार में आने वाले थे प्रभू का सु समाचार हे क्रिश्टे स्तुति हो अति माननिये महा धर्माद्यक्षगन धर्माद्यक्षगन भारत में संद पापा के राजदूत के प्रतिनिधी अल्बेर्टो नेपोलितानों अन्य मसीही समुदायों के धर्माद्यक्षगन प्रिये पुरोहित भाईयों प्रिये धर्म बहनों और पस्तित सभी माता पिता भाई बहनों और अति मेरे प्रिये बच्चों आज हम दुखित धिर्दै से स्वरगिये आज विशब तलिस फोर कारिनल पी टुपो के दफन के मिस्सा और दफन की बिधी में भाग लेने के लिए यहां उपस्तित हुए हैं एक और हम उनके वर्दान पूर्ण जीवन के लिए ईश्वर को धन्यबाद दे रहे हैं तो दूसरी ओर हम उनकी आत्मा की अनन्त शान्ति के लिए ईश्वर से प्रात्ना कर रहे हैं दुख की ऐसे घड़ी में हमारे मन में विविन प्रकार की विचार आते हैं और हिर्दै में नाना प्रकार की भावनाएं उत्पन होती हैं हम जानते हैं कि संसार की प्रत्येक सृष्टी इश्वर से आती है और इश्वर में लवट जाती है इसे कोई नहीं रोख सकता या विधी का विधान है हमारे प्रिये काडिनल इस संसार में आए और चार अक्टुवर को इस संसार से विदा हो गए या इश्वर की योजना और इश्वर की इच्छा के नुसार ही है आज में हमारे साथ नहीं है अतह हम आहत हैं, हम दुखित हैं उनके साथ जो मानविये आत्मिये सम्मंद था वह एक तरह से तूट गया, बिखर गया मन दिल में उनके प्रति जो आदर सम्मान की प्रविर्टी और भावना थी उन्हें उनके समच अब हम ब्यक्त नहीं कर सकते हैं उनके प्रति जो नैसर्गिक आकशन था वह उनकी गहरी आधियात मिक्ता, उनकी सहज मिलन सारी था उनके ब्यक्तित्वा की सरलता उनकी नम्रता उनकी मानुयता उनकी सेवा भावना उनकी उधारता उनके वैराग्य उनकी मैत्री भावना आधी पर आधारिक था इनही गुनों के कारण लोग उनकी और आकशित और प्रभावित होते थे वे तीक्षन बुद्धी वाले थे, कार्य कुशलता और कार्य लगनता उनकी खूवी थी अपने उत्तरदाइत्वा को वे निश्ठा पूर्वत निवाते थे वे दूर दशी थे और लोगों की आध्यात्मिक और लौकिक भलाई के लिए सासिक कदम उठाते थे इनी सब गुनों के कारण वे एक परोहित से धर्मादिक्ष बनाए गए धर्मादिक्ष से महाधर्मादिक्ष बनाए गए और फिर वे कार्डिनल के पद से विभुशित किये गए क्युyal हैं आधिक्ष बनाए ये बनाए ये वे कवे हirk्षत मैं आधिक्ष बनाए तो झाल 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 प्रशासन के अधिकारियोंग ने हमारे धिवंगत कार्डिनल तेलस्पोर्पी टोपो के उपर रास्ट्रिय जंडा पाना कर उन्हें राज्किय सम्मान से विभुशित किया है इसके लिए हम प्रशासन को धन्यबाद देते हैं जो कार्डिनल टोपो एश्व के प्रथम अधिवासी कार्डिनल बने एक कार्डिनल के रूप में उन्होंने बिश्व भ्यापी कलीशिया और भारत की कलीशिया की सेवा की उन्होंने संपून कलीशिया के गवाई की उनकी बहुवित उपलब्धियों के बारे में आपने सुना उन्होंने सचमुच प्रभू का मार्ग तैयार किया आज हम उनके दफन के मिस्सा और उनके पार्थवे शरीर को दफनाने के लिए यहाँ उपसित हैं आज की धर्मविधी काडियल के पार्थवे शरीर की इस धर्ती पर अंतिम यात्रा है हम दुखित हैं फिर भी प्रग्यागरंद के वचन से हम सांत्वाना पाते हैं जिसे हमने पाले पार्थ में सुना प्रग्यागरंद के तीसरे अध्याय में वचन कहता है धर्मियों की आत्माएं ईश्वर के हाथ में हैं उन्हें कभी कोई कस्ट नहीं होगा आगे वचन कहता है हमारे बीट से चले जाने के बाद धर्मियों का सरबनाश नहीं होता बलकि उनको शान्ती का निवास मिलता है आगे वचन कहता है वे अमरत्व की आशा करते थे थोड़ा कस्ट साने के बाद उन्हें महान पुरस्कार दिया जाएगा प्रज्यागरंत और भी बहुत अच्छे वच्छन कहता है कार्डिनल टुप को धर्मी व्यक्ती थे वे अमरत्व अर्थात अनंत जीवन पर आस्था रखते थे और उसकी आशा करते थे कई महिनों की बीमारी के कारण उन्हें कस्ट साने पड़े अब उन्हें शांति का निवास मिला है अब उन्हें महान पुरस्कार मिला है मेरी समझ में काडिनल की बीमारी और लाचारी उसकी पीड़ा और वेदना ईश्वर के वरदान थे वास्तव में वे महान वरदान थे सांसारी को दुनियाई दृष्टी में उनकी बीमारी को दुर्भाग्यपूर माना जाएगा लेकिन याद कीजिए हमारे प्रभू ने कहा है जो मेरा अनुसरन करना चाहता है वार रोज अपना कुरूस उठाकर मेरे पीचे खोले काडिनल के लिए बीमारी एक बड़ा कुरूस था जिसे उसने ढोया और प्रभू के साथ दुख भोगा काडिनल ने प्रभू के दुख भोग और प्रभू के कुरूस के वलिदान में भाग लिया और प्रभू का साहियोगी बनकर प्रभू के मुक्ति कारिया में भाग लिया इस तरह ईश्वर ने काडिनल को आध्यात्मिक वरदान दिया दूसरी बात है कि कार्डिनल की बिमारी से उसे जो पुन्यफल प्राप्थ हुए उससे उसके सारे पापों की छमा मिल गई वे पूर्ण रूप से शुद्ध और परिशुद्ध हो गए मन्ने के बाद उन्हें शदक आगनी में ठहरने रुकने की जर्रत नहीं पड़ेगी और वे सीधे स्वरकशिधारे आज के दूसरे पाठ में हमने रोमियों के नाम संत्पौलुस के पत्र से वचन को सुना वचन काता है हमेमें से कोई ना तो अपने लिए जीता है और ना अपने लिए मरता है ज़दी हम जीते हैं तो प्रभू के लिए जीते हैं और अगर हम मरते हैं तो प्रभू के लिए मरते हैं इस प्रकार हम चाहे जीते रहें या मर जाएं हम प्रभू के हैं हम निश्तित रूप से कह सकते हैं कि काडी ने अपने लिए नहीं वरन प्रभू की महिमा के लिए और ईश्वरी सं Shantan की सेवा के लिए अपने आपको फून रूप से समर्पित किया उसका जीवन और मरन प्रभू में समर्पित था उनमें धन सम्पत्ति, मान मर्यादा, शक्ति सत्त आधी की कोई लालसा नहीं थी उनका एक मात्र लक्ष्य था प्रभू की महिमां के लिए जीना और प्रभू क के लिए मरना संद्पालुस के शब्दों में वे आंतरिक रूप से दूराते थे मैं चाहता हूं कि मसी को जान सकूं जान लूं उनके पनुर्थान के सामर्थ का अनुभाव करूं और मृत्यू में उनके सद्रिश बनकर उनके दुख्भोग का साभागी बन जाओं जिससे मैं किसी तरह मृत्कों के पनुर्थान तक पहुंच सकूं। फिलिप्चियों के नाम संद्पालुस का पत्य तीसरा, ध्या, दस और ग्याराव। आज के सुसमचार में हमने प्रवु येशु के वचन को सुना। वे बेथानिया गाओं में लाजरुस की बाहन मर्था से कहते हैं, पुनरुथान और जीवन मैं हूँ, जो मुझ में विश्वास करता है, वा मरने पर भी जीवित रहेगा, और जो मुझ में विश्वास करते हैं, वे जीता है, वा कभी नहीं मरेगा। हमारे प्रभु का काना हमारे प्रभु काना चाह रहे हैं कि वे ही जीवन है वे ही आत्मा के जीवन है इस दर्थी पर शरीर का जीवन और मरने के बाद भी उनहीं प्रभु का जीवन मनेश की आत्मा में रहता है जो व्यक्ति प्रभु पर विश्वास करता और उसकी शिक्षा के नुसा जीवन यापन करता है तो यदपी वा शारीरिक रूप से मर जाता है तथा पी वा आत्मिक रूप से जीवित रहता है जीवित रहता है अनंतकाल तक जो व्यक्ति प्रभु पर विश्वास नहीं करता और प्रभु के प्रेम की शिक्षा का नुसार नहीं चलता वह आत्मिक रूप से मर जाता है इश्वर से उसका संबंध कट जाता है हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि कार्डिनल ने प्रभु येसुपर जो पनुरुथान और जीवन है पूरा विश्वास किया और उसकी शिक्षा को अपने जीवन में निश्ठा पूर्वक अमल किया अताशारिरिक रूप से मर कर भी वे जीवित है उनकी आत्मा ने पनुरुथान प्राब किया और अब कभी नहीं मरेगी वह सदा जीवित रहेगी अपने जीवन काल में कार्डिनल मातम की भक्ति करते रहते थे उन्होंने उसे अपनी प्यारी माता के रूप में आदर सम्मान किया वे अपने को माता के रूप मातम के प्रिये पुत्र के रूप में मानते थे इसके साथ ही वे कलिव अपने के प्रियस्या के प्रती परत्र युकरिस्त के प्रती और कलिश्या की दैनिक प्रात्राओं के प्रती बिस्वस्त और निस्ठावांते इसके साथ ही वे कॉलकॉत ताकि संत मदर तिरिशा के परम तते वे मदर तिरिशा से कई बार मिल चुके थे और उनकी चर्चा अक्सर किया करते थे उन्हों ने अपनी इच्छा अब्यक्त करते हैं कि मरने के बाद उसे कैथिडरल में संत मदर तिरिशा की मुर्ती के सामने दफना जाए अधा उसकी इच्छा को पूरी करते हैं कि अधा उसके पार्थवी शरीर को मदर तिरिशा की मूर्ती की नीचे ही दफनाए जाएगा प्रिशा के भाई और वानों हम कार्डिनल के धार में पौरोहितिक और धर्म धर्माद चीए जीवन और उसके सभी प्रेरितिक और परवकारी कार्यकलापों के लिए इस अधर को धन्यबाद देते हैं माध्यम से ईश्वर ने असंक्या लोगों को आज़ा है इस अधर को धन्यबाद देते हैं और प्रात्ना करते हैं और अनंत शांती प्रदान करें आमें हम धार्मिक अनुस्ठान की प्रिक्राइ अभी हमने इश्वर के बच्चन को सुना हम धन्यवाद देना चाहेंगे जारखन सरकार माननिय मुक्पंत्री स्री हेमन सोरिन और पुरी कैबिनेट और पुरी सरकार को कि उन्हों ने हमारे महमहीम कार्डिनल तेलिस्पोर को राज के सम्मान दिया है धार्विक प्रतिस्ठान आगे बढ़ते रहेंगे अभी राज के सम्मान के रूप में हमारे प्रशाशन के अधिकारियों से किवे उन्हें राज के सम्मान दें कि उन्हें राज के सम्मान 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 झाल झाल आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपको बहुत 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 धन्यवाद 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 अब यह मिस्सा के अगली कड़ी में आगे बढ़ेंगे शड़हावा का कीट गाएंगे अंन्यवाद कर दो में हो भी है था कोर्वी है कर दो दो कर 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 दो पुना हम पूरी कलीशिया के नाम पर माननिय मुक्मंत्री स्री होमन स्वरेंजी आपकी पूरी कैबिनेट और पूरी जार्खन सरकार आप सबहों को हम तहे दिल से धन्यवाद देने चाहेंगे आपका हमारे महामहीम कार्डिनल तलिसफोर पी टोपो को राजिके सम्मान देना ईश्वर की महतर महेमा के समान है हम आपको तहे दिल से धन्यवाद देते हैं साथी साथ प्रसाशनी कदिकारी सभी विधायक, सांसद और सभी सुपचिंतक जो यहाँ पर आये हुए हैं सभों को बहुत बहुत धन्यवाद अभी हम इसा में आगे बढ़ते हैं आपके लिवाद चेड़ में रेक दूते सब को मिले तेरा त्याँ जो हो मिला जीवन होचे अरपन में तुष्पिना जो है तेरा ताक्रसा रोटी के साथ जो है तेरा ताक्रसा रोटी के साथ प्रिये भाई और बहनों प्रातना कीजिए कि सर्वेशक्ति मान पिदाब रमेश्वर मेरा और आप लोगों का या बली दान ग्रहन करे गो अपने नाम की स्थुद्धियर में बात के लिए और हमारे तकापने समस्थ और इद्र के लिए आपके हाथों से या बली दान स्विता करे हम प्रातना करे हम तेरे सेवक माधरमाजेश तेलेसवर काडिनल पीटोपो के लिए या बली दान चड़ा रहे हैं क्रिपा करके इससे ग्रहन कर इस लोक में तुने उन्हें माहापरोवित बनने की क्रिपा दी थी अब उन्हें संतों की मंडली में सम्मिलित होने का सोभाग्य प्रदान का हम या प्रातना करते हैं अपने प्रभु ख्रिस्त के द्वारा आले प्रभु आप लोगों के साथ हो आपनी आत्मां के साथ प्रभु में मन लगाएं हम प्रभु ने मन लगाएं हुएं हम अपने प्रभु इश्वर को धन्यवाद दें यह उचित आउनाई संगत है प्रभु पवित्र पिथा सर्व शक्ति मान और शाश्वत इश्वर यह वास्तों में उचित आउन्याई संगत है हमार कत्त वित था कल्यान है कि हम सदाव सर्वत्र आपने प्रभु ख्रिस्त के द्वारा तुझे धन्यवाद दें इन्होंने स्वय मरना स्विकार किया ताकि हम सम्रित्यू से बच सकें इन्होंने अखेले मरना स्विकार किया ताकि हम सब तेरे सम्मुख सदाव सर्वदा जीवित रहें इसलिए स्वर्गदूतों की मंदली के स्वर में स्वर मिलाकर आनन की उमंग में हम तेरा स्थूथी गान करते हैं आनन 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 करते हैं हम तुझसे प्रात्ना करते हैं तिन फारों को अपने आत्मा के संस्बस से पवत्र कर दे कि हमारे प्रवये सुख्रिस्त के शरीट था रग्त बन जाएं जब वे स्विच्छा से मृत्यू के लिए सौपे गए उनों ने रोटी ली तुझे धन्यवाद दिया और रोटी तोड़कर उसे अपने शिश्यों देते हुए काहा तो हम साब इसे लो और इसमें से खाओ क्योंकि यह मेरा शरीर है जो तुमारे लिए बली चड़ाए जाएगा इसी भाती भोजन के बाद उनग ने कटोरा लिया तुझे धन्यवाद दिया और उसे अपने शिश्यों देते हुए आएगर बला में अपने दुझे धन्यवाद से खाओ का लिया तो है अएगर्दार इसमें, छो तुमारे ये ये जले अवड़ादिते हुए यह विष्वास का रहस्या प्रिष्ट मर्वें प्रिष्ट दियुचे प्रिष्ट मर्वें मां के साथ प्रिष्ट दियुचे इसलिए है प्रभू हम ख्रिष्ट के मृत्यों और पुनुरुत्थान के समृति में तुझे जीवन की रोटी और मुक्ती का कटोरा चड़ाते हैं हम तुझे धन्यवाद देते हैं कि तुने हमें अपने समुक पासित होने और अपनी सेवा करने का सवभाग्य प्रदान किया है हमारा नमर निवेदन है कि हम सब ख्रिष्ट का शरीर और रग गरहन करके पावित्रात्मा के द्वारा एकता के सुत्र में बंदे रहे हैं हे प्रभू हमारे संद्पिता फ्रांसिस हमारे धर्मध्यक्ष फैलिक्स और थियदोर और सभी आजकों के साथ विश्व भर में फैलिया अपनी कलीशिया की सुधीले तथा इसे प्रेम में सिद्ध बना दे हे प्रभू अपने सेवक सुधीले जिनको तो ने इस लोग से अपने यहां बुला लिया है इन्हें यह वर्दी की जैसे वे बप्तिस्मा में तेरे पुदर की मिर्ट्यके साभागी हुए थे वैसे ही उनके पुडुधान का सभाग्या भी प्राप्त करें हमारे उन बाहे बवनों की भी सुधीले जो पुदर रत्तान की आश्चा में परलो से दा चुके हैं उन्हें आउसे भी मृत कुंगू अपने पुड्यके दर्शन का सभागी प्रदान केर हम सब पर दयाद इस्टिडाल की हम भी अनजीवन के सभागी बनें और इस्टिडाल की मात अधन्यक वारी मरियम उनके वर्सन दियो सब दन्य प्रेजतों तदा सब संतों के साथ जो युगानु युग तेरा ही है आपने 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 आपन मुक्तिदाता के आदेश पर और धिव्या शिक्षा से सुद्रिड होकर हम साहस के साथ प्रेम पूरवक गाते हैं विक्ता हमारी तुचो तरेका स्वर्र नाम नीवाद आवन तेरा नावस्दा आवे तेरा राद सर्च सवान हमेरी इंशा तरवी तलब पूरवक गाते हैं तरवी मिना आवार हमारा तरवी आज प्रना मार हमारे अप्रादों को शमा मान करना जो अपने अप्रादे जड़े को अब करते हैं मान ना पुरी चले हमारे इंट बुरादों से बचा ये प्रभू हम तुझ से प्रात्ना करते हैं सभी पुराईयों से हमें बचा और इस जीवन में हमें क्रिपा पुरवक शान्ति प्रदान कर हम तेरी द्यासे सदापाप से दूर और हर भी पत्ति से सुरक्षित रहें और उस तों की प्रतीक्षा करते रहें जब हमारे मुक्ति दाता ये सुख्रिस फिर आकर हमारी धन्य आशा पूरी करेंगे हे प्रब ये सुख्रीज तुने अपने प्रेजितों से कहा है मैं तुम्हारे लिए शांती छोड़ जाता हूँ अपने शांती तुम्हें प्रदान करता हूँ तु उमारे पापों पर नहीं अपने कलिस्य के बिश्वास प्रदिस्टी डाल और कृपापूरवक उसे शांती तथा एकता प्रदान कर तुझे युगान्युक जीता और राज्य करता है प्राभु की शांती सदाप लोगों के साथ हो परस पर प्रेम भाव रखिये करता है स्की परमेश्वते निमने मुष्री हाँ साप पर कि जो निका भावे तो पर दियाजन के परमेश्वते निमने मुष्री हाँ साप पर कि जो निका भावे साप पर दियाजन के परमेश्वते निमने मुष्री हाँ साप पर कि जो निका भावे साप पर दियाजन के हे प्रभु ये सुख्रीज हम तेरा शरीत धार गिरन करने वाले हैं या हमाले विचार दिन के कारण ना बने बलकि तेरी द्यासे मरतन मन्सुरच्ची तो स्वस्त रखे देखिए इश्वर का मेमना उसे देखिए जो संसार के पाभर लेता है धन्य है हम सब जो प्रभु किस बोज में बलाए गए हैं ये प्रभु में सब्सक्राइब कि आप मेरी मरा आवि इंजे शप्षत कर दिजिए आमेरी आत्मा जीविए प्रभु ये सुख्रिस्त को शरीर और रख अनंत जीवन के लिए हमारी रच्छा करता रहें आमेन अभी परंप्रसाद का वित्रण का समय है ये परंप्रसाद उनहीं के लिए दिया जाता है जो ख्रिष्टिय विश्वास के अनुसार से उन्हें शिक्षा दिक्षा दी गई हो जो अन्या भाई बहन हैं आपकी उपसिति के लिए हम धन्यवात कियते हैं इस परंप्रसाद को ग्रहन करने आगे मत आये बल्कि अपने ही जगह से आप प्रात्ना करियेगा सब ही पुरोहितों से गुजारिश रहेंगी कि परंप्रसाद वित्रण में आप सहयोग करेंगे विश्वासी भाई बहन अपने ही जगह में रहिएगा पुरोहित गण स्वेस्वत के साथ में आपके यहां तक आएंगे परमपरसाथ वित्रण के लिए स्वेस्वत के साथ में स्वेस्वत के साथ में लिए दिया जब चतन ने मेरे इन बायों के लिए दिया वह मेरे इन बायों के लिए दिया जब चतन ने मेरे इन बायों के लिए तुम ने मुझे दिलाया जब चतन ने मुझे दिलाया तुम ने मुझे दिलाया आओ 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 मेरे पर पिता के घर में वास्करो आओ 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 मेरे पर पिता के घर में वास्करो जो कुछ तुम ने मेरे इन बायों के लिए दिया जो कुछ तुम ने मेरे इन बायों के लिए दिया वह मेरे लिए दिया वह मेरे इन बायों के लिए दिया वह मेरे इन बायों के लिए दिया लेच पर दगाथा तुम ने मुझे पराए जट छोगाथा तुम ने मुझे करवाया आओ, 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 मेरे परभ पिता के घर में बास करो आओ, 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 मेरे परभ पिता के घर में बास करो जो कुछ तुम ने मेरे परभ पिता के लिए किया जो कुछ तुम ने मेरे परभ पिता के लिए किया वह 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 मेरे पर्भ पिता के लिए फेकिए तियर परभ पिता के लिए किया भाव पिता के लिए किया आओ, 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 मेरे परम पिता के घर में वास करो जो कुछ तुम ने मेरे इह बायों के लिए दिया जो कुछ तुम ने मेरे इह बायों के लिए दिया वह मेरे इह बायों के लिए दिया वह मेरे इह बायों के लिए दिया जो कुछ तुम ने मेर इह बायों के लिए बायों के लिए दिया जो कुछ आओ, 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 आओ झाल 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 पाती में मिल जबो दयां है रेहा पाती में मिल जबो दयां है रेहा सुदर काया पाती में मिल जबो दयां है रेहा झाल झाल पाती मिल जबो दया पाती में मिल जबो दयां है रेहां पाती में मिल जबो दयां है रेहां सुदर काया पाती में मिल जबो दयां है रेहां जबो दयां है रेहां जबो दयां है रेहां पाती मिल जबो दयां है रेहां झाल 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 मैं तेरे पास आया जीवन दान दे दे मुझे झाल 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 पावियों को तुने येश श्यमा दान दिया है रनत सुख पाने के लिए ये भू मैं तेरे पास आया हूँ जीवन दान दे दे मुझे जीवन दान दे दे मुझे रनत जीवन पाने के लिए जीवन दान दे दे मुझे रनत जीवन दान दे दे मुझे अन्तिम प्रात्ने के लिए हम खड़े हो जाएंगे हम प्रात्न करे है सर्वशक्ति मानिश्व अपने सेवक्त माधर्माजेच तेलेस्पोर काडिनल पीटोपो को जो ये संसार से विदा हो चुके है इस बलिदान द्वारा पवित्र कर दे ताकि ये पाप से मुक्त होकर पुनरुथान का आनन प्राप्त करें या मारी प्रात्ना है प्रभु क्रिस्ट के द्वारा अपने प्राप्त के द्वाराइब थे ये प्राप्त के दिए भाइव आंपनो पाउत्र मिस्सा की समाप्ती करीब करीब हो चुकी है अब हम आगे की कड़ी में बढ़ेंगे सब कोई बैठ जाएंगे अभी सहनुभोती अथ्वास्वंवेदन संदेश और स्रधान जली के भाग में हम प्रवेश करते हैं सहनुभोती संदेश प्रतिनिद्वत प्रतिनिद्वत के तौर पे कुछ व्यक्तियों को दिया गया है वे तयार रहेंगे इसके पश्चात स्रधान जली देने के लिए भी कुछ एक नामों का जिक्कर किया गया है उन्हें रखा है वे भी तयार रहेंगे सर प्रतिम मैं सहनुभोती संदेश की कड़ी में बुलाना चाहूंगा महमहीम के परिवार महमहीम कार्डिनल के परिवार की ओर से उनकी ग्राइंड डोटर सिस्या अनुपुनम तोपो दिसेखो सिस्या अनुपुनम तोपो दिसेखो मृत्यू जीवन का विनास नहीं, जीवन का विकास है दिवंगर महामहीम तेलेसपोर प्री कार्डिनल टुपो, हमारे दादाजी के जीवन के अंतिम यात्रा में उपस्थित अतिमान्यवर बिशब फेलिक्स टुपो, येसु संगी महाधरमाद्यक्ष रांची महाधरम प्रांथ संद्पितात पापा के प्रतिनिधी मौन सेनी और अलबेर्तो, उपस्थित सभी आज विशब विशब गन, पुरोहित गन, धर्म बहने, धर्म बंधू, यें विश्वासी गन हम टुपो परिवार की ओर से दिवंगत, महामहीम, हमारे दादा जी को श्रधान जली अर्पित करते और प्रितक गिता प्रकट करते हैं स्वर्प्रथम हम परंपिता इस्टर को महान व्यक्तित्व के धनी हमारे दादा जी के संपून जीवन और कारियों के लिए धन्यवाद देते हैं, जिन्होंने उन्हें एक साधारन छोटे आदिवासी ख्रीष्टिय परिवार से सुनकर अपना सेवक बनाया, तथा इस सेवक फादर कॉंस्टन्ट लीवन्स द्वारा प्रजवलित चोटनागपूर में ख्रीष्टिय विश्वास की मसाल को और अधिक प्रजवलित करने का अवसर दिया उसने ना सिर्फ चोटनागपूर में किन्तु देश विदेश में विश्वास, प्रेम, सेवा की जोति को रोशन किया चोटनागपूर कलिस्या को अपने भले कारियों और जीवन द्वारा गौरनित किया और एक आदिवासी कार्डिनल की उपाधी से कलिस्या और आदिवासी समाज की पहचान दी है आज ईश्वर ने उन्हें होम बली की तरफ स्विकार किया है हमारा विश्वास है कि वे आज स्वर्ग में अपने दूतों और शंतों और हमारे पूरवज़ं से मिलकर हमारे लिए और संपून कलिस्या के लिए ईश्वर्य आशिर्ष और क्रिपा के मध्यस्त बने हैं हम दादाजी के अंतिम यात्रा के ख्रिष्ट्याग में सभागी होने वाले सभी धर्मबंधों, धर्मबहनों, विश्वासि गन तथा गन्यमान्य सभूं के लिए प्रभूप धन्यवाद देते हैं कि आप सभी ने दिवंगत आत्मा के लिए प्रात्ता की है थाज कर prim, अ सले कर दो दिए लिए प्रिवंगत है devam मया है कि आप सभी प्रात्त दे ख सभी था है मैं कर मेड़़् ख़स्य है अंतिम यार्मबंग सभूं हाइज में सभी जागा घर बने Cलिए इंवार में मैं सभी रहनहत झाल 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 पूरा सब्ता कार्डिनल स्वामे जी ने उत्तर बंगाल के बाग्डोग्र सिरिगोडी जलपाईगोडी तथा दाजिरिंग धर्म प्रांथों में विश्वासियों के स्वागत एवं प्रेरितिक भेंट में बिताया था मैं उन दिनों बाग्डोग्र धर्म प्रांथ का धर्मादिक्ष था उस भेंट के अंत में उन्होंने मुझे कहा बिशप थामज आपने और आपके सभी लोगों ने उनके प्यार तथा स्वागत से मुझे साथ स्वर्ग तक पहुँचा दिया है वे बहुत खुश हुए थे लोगों से मिलना उन्चे पद पर रहते हुए भी अपने सधारण देहाती जीवन जड़ों को ना भूलना या उनकी विशेष्टा थी भला गड़ीर्या बन कर अब वे सच्मुच साथ स्वर्ग में प्रवेश कर चुके हैं इश्वर उन्हें अनद जीवन धता सुख प्रदान करें कलकता का भी उनका अच्छा अनुभव रहा है एक बार उन्होंने मुझसे कहा था जब मैं दुमका धर्म प्रांद का नया धर्मात रक्ष बना तब कलकता आश्विश्प्स हाउज जाना था मुझे डर लग रहा था महा महें कार्डिनल लौरिंस पिकाची स.जे कलकता के आश्विश्प्स थे क्या मुझे विस्विकार करेंगे मैं पहली बार जा रहा था मैं एक सधारन ट्राइबल हूँ लेकिन जिस प्रकास से कलकता के आश्विश्प्स कार्डिनल पिकाची ने पिकाची से अन्य फादरों से वहां पर प्यार और सम्मान के साथ मेरा स्वागत हुआ मैं उसे कभी नहीं भूलूंगा रांची धर्मप्रांथ कलकता धर्मप्रांथ का हिसा था 1927 साल तक इसलिए कलकता महाधर्मप्रांथ कलकते के आश्विश्प और मेरे प्रती भी उनका बहुत प्यार रहा है इसके लिए मैं कलकता धर्मप्रांथ के नाम में सारे पश्चिम बंगाज सिकिम रीजन एक्षेतर के सभी धर्मादक्चों परोहितों धर्म भाईभेरों के एवं लोगधर्मियों के नाम में महामयम काजनल स्वामी जी आपको धन्यवाद देता हूं और प्यार एवं श्रद्धा भरे हिदाई से अल्बिदा काता हूं आप जारकन के सुपुत्र छोट नाक्पुर के सुपुत्र तता सारी कैथलिक कलीसिया विशेशकर भारत की कलीसिया के सुपुत्र एवं नेता रहे हैं आज Conference of Catholic Bishops of India CCBI इनके अध्यक्ष कार्डिनल फिलिप नेरी नहीं हैं यहां पर वे रोम में हैं इसलिए उन्होंने कहा हमारे Conference के सभी बिशवों के नाम में हमारे प्रियग महा महें कार्डिनल को धन्यवाद देना और हमारे कृता गयता वहां पर प्रकर करना इसलिए कार्डिनल फिलिप मेरी के नाम में और CCBI के नाम में मैं हमारे अध्यक्ष प्रियग महा महें कार्डिनल तेलिस्पो टोपो को धन्यवाद देता हूँ जो नेत्रित्व एवस सेवा आपने दी और अपने नम्र और खुछ स्वभाव से प्रात्नमें जीवन से तदा प्रेरितिक सेवा से आपने हम सबों के लिए एक आदश दिया यह हम सदा याद रहेंगे और आपके जीवन में इश्वर की योजना और आपके समर्पन की यह कहानी को हम जारी रखेंगे सभी बिशपों के ओर से हमारे महा महें कार्डिनल स्वामी जी आपको धन्यवाद महामाइम कार्णिल स्वामी जी आपको पुन्हा यही प्रेम और कृतग्यता की शिद्धान्जली अर्पित करता हूँ संतौलूस के साथ आप भी कर सकते हैं मैं अच्छी लड़ाई लड़ चुका हूँ अपनी दवड पूरी कर चुका हूँ और पूर्ण रूप से इमांदार रहा हूँ अब मेरे लिए धार्मिक्ता का वह मुकुट तयार है जिसे न्याई विचारपती प्रभू मुझे प्रदान करेंगे दू थिमती चार, साथ और आठ वही मुकुट आपको प्राक्त हो आप अनंत जीवन में प्रवेश करें स्वामी जी अल्बिदा महाधर्माद्यक्षित्वमस्ति सुजा आपको आपके सम्वेंदना संदेश के लिए बहुत धन्यवाद अब मैं बुलाना चाहूंगा श्री पुनीत पुदार जी को जो रिप्रिजन करेंगे अब मैं बुलाना चाहूंगा माताओं और महीन लाओं का प्रदिद्वा करने के लिए मिसेस सिल्पी नेहा तर्की को करेंडं़ना स्दिपश ने बताइश्य करतो दोड़ुत यब मैं लाओं क करने काव्ञा है किसलित बड regret रवकराई बहुत आज हमारे समाज के लिए बहुत ही दुख भरा दिन है इस दुख के घड़ी में मैं ईश्वर से प्रातना करती हूँ कि हम सभी को हिम्मत देवे आमीन आज कुछ ही महत्पूर्ण लोगों के नाम से जार्खन की पहचान अंतराश्ट्रे जगत में बनी और उनमें कार्डिनल तलस्फोर पी टोपो का महत्पूर्ण स्थान है गुमला जिलेकर एक सुदरवर्ती गाउं में उराओ जन्जाती परिवार में जन्म लेने वाले कार्डिनल तलस्फोर पी टोपो के स्वभाओं में उराओं जन्जाती के सादगी, सरलता, विनम्रता जैसे सभी गुन थे कार्डिनल तलस्फर पी टोपो का नाम केवल इसलिए महत्पूर नहीं है क्योंकि वो जन्जाती समुदाय के बीच से उभर कर आने वाले एशिया के पहले आदिवासी कार्डिनल थे कार्डिनल तलस्फर पी टोपो ने 1984 में राची का आच बिशप न्युक्त होने के बाद कार्डिनल के पद को सुशोबित किया और सभी जाती, धर्म, समुदाय, आदी के लोगों को अपने साथ समाहित करते हुए उनकी भावनाओं का सम्मान किया इसके कारण उन्होंने जार्खन में वैसा वाता मरन का नर्मान किया जिसके कारण जार्खन की समाजिक समर्सता की पहचान देश में स्थापत हुई कार्डिनल तलस्फर पी टोपो के हृदे में जार्खन और यहां के जन्जाती समुदाय के अलावे सभी जाती धर्म और समुदाय के लोगों का दुख दर्द गहराई तक बसा था वे जल जंगल जमीन और अपने लोगों के साथ दिल से जुड़े थे कार्डिनल तलस्फर पी टोपो के विशेश प्रयासों का ही परिनाम था कि 1986 में जब महा महीम पोप जौन पॉल के भारत ब्रह्मन का कारिक्रम बना तो उसमें राची वैसे कुछ एक महतुपुन शहरों में से एक था जहां महा महीम पोप जौन पॉल की सभा हुई और वो दिन जारकन के लिए एतिहासिक दिन था कार्डिनल तलसफ़र पीटो पॉल लगातार समाज को ससक्त करने के लिए चाहते थे कि महिलाएं समाज और कलिस्या में बढ़ चर कर हिस्सेदारी दे वे महिलाओं के उत्थान के प्रती काफी गंभीर रहे उनका विचार था कि महिलाओं को समाजिक और आर्थिक द्रिष्टी से इस योग बनाया जाए कि वे अपने परिवार के साथ समाज राज एवं देश के विकास में कदम में कदम मिला कर चल सके महिलाओं को समाज में उच्चित अधिकार मिले जिसे वो अपने निरने के लिए किसी अन्य पे निर्भर ना हो कार्डिनल तलस्फर पीटोपो की यह मानिता थी कि महिलाओं के उधान से ना केवल कलिस्या आगे बढ़ेगा बलकी महिलाओं और बालिकाओं को भी एक अधबुद संबल मिलेगा कार्डिनल तलसफर पीटोपो हमेशा काथलिक महिला संग के साथ चर्चा और विचार प्रिमर्श करते थे वह उन लोग उनको लगातार परामर्श और अपने इनोवेटिव आइडियाज देते थे वह इस बात को समझते थे कि महिलाओं में मल्टी टास्किंग और समवेदन शीलता की गुन भरी हुई है वह केवल अपने घर के अंदर सीमित ना रहे बलकि वह समाज के भी नव निर्मान में काम अपना साथ दे उनमें नित्यत्वे की भी छमता है इसलिए वह हमेशा महिलाओं को प्रोचसाहित करते थे और आज भी वह अगर हमारे बीच होते तो वह चाहते कि महिलाएं बर्चर कर भागीदारी दे ना केवल कलिस्या को मजबूत बनाने के लिए बलकि पूरे समाज को मजबूत बनाने के लिए आज इस मन से मैं उन्हें अपने पिता समान याद करती हूँ और प्रातना करती हूँ कि वह एक चरवाहे के रूप में हमें हमारे ऊपर सदा आशिश बनाए रखेंगे धन्यवाद जिनका नाम लिया जाएगा आप सामने आएंगे और ये अच्छी बात है कि उनमें से बहुतोंग ने स्रधान जली दे दी है आप आकर के रीद को महमाहिम के लिए चड़ाएंगे रेलिजियस कम्यूनिटी का प्रतिनिदित्व करते हुए सिस्टर लेलि ग्वेस्ट अपनो मदर जेनरल को मैं आमातित करना शाह हूंगा कि वो आकर के रीद अरपित करें उसके पश्यात मुस्लिम समूदाय से मुहमद नौशाद जी आएंगे तीसरे नमबर पे सिक समूदाय से सरदार कुलदिप सी सिक समूदाय के वे चेर्मेन है आगे आएं हिंदू का समूदाय से स्री संजय बासु मलिक आगे आएंगे रामा कृष्णा मिशन से कोई प्रतिनिधी है तो आगे आएंगे ब्रह्मक्मारी समूदाय से अगर अभी भी उपस्तित हैं तो आगे आएं उन्होंने स्रधान जली वैसे दे दिया है हेल्थ केर कम्मिनुटी से डॉक्टर देवुखा आगे आएं और स्रधान जली अपित करें C.R.I. Conference of Religious India T.O.R. के प्रोविंचियल स्रधेफ़ादर मनोच आएं पुरोहितों के समूधाय से स्रधेफ़ादर मैक्सिमुस टपो आगे बढ़ेंगे कुरूस वीर तथा नन्ने बच्चों का प्रतिनी दित्वक करते हुए कुआरी सुनायना कुलू आगे आएं काथलिक सभा से स्री पेतरूस एकका जी आगे आएं काथलिक महिला संग का प्रतिनी दित्वक करते हुए स्री मति मार्था टपो आगे बढ़ेंगी तथा युवाओं का प्रतिनी दित्वक करते हुए स्री कुल्दिप तिर्की जी कोई और प्रतिनी दित्वक करने वाले हैं तो स्रधान जली देने के लिए आगे बढ़ें सिबसे है कि ओूसे अभी इसी के साथ मैं इस कड़ी में विराम देना चाहूंगा और धन्यवाद ग्यापन करने के लिए आगरह करना चाहूंगा माननिय आजयत तिर्कीजी सरनात समुदाय से आगे आएं इसी के साथ में मैं बिश्रप के उदर मसकरनस S.F.X हमारे राची महाधर्म प्रांत के साहयक और बिश्रप धन्यवाद के दोश्रत कहने के लिए माइक पर आमन्त करता हूं बगवान जो करता है टीक ही करता है जब मैं आप लोगों के सामने राची महाधर्म प्रांत और हमारे आज बिश्रप फेलिक्स तोपो के नाम पर दन्यवाद कहने के लिए कड़ा हूं तो कार्डिनल के यही शब्द मेरे दिल में गूचते रहते हैं आज बोलना मुश्किल है फिर भी दन्यवाद देना अनुवारिया है अतिमानिय श्री हेमन सोरिन जी अतिमानिय आज बिशप फेलिक्स तोपो जी सभी उपस्थीत हमारे आज बिशप और बिशप सम्मानित अतित गन पुरोहित गन दर्महने दर्मसमाजियों एवं बाई और बहनों यह दुख की गड़ी है फिर भी प्रभु को दन्यवाद देने की गड़ी है हम प्रभु को उसके महान वर्दानों के लिए दन्यवाद देते हैं जो हमें हमारे प्रिय कार्डिनल दुआरा प्राप्त हुए है हमीश्वर को हमें इतना महान कार्डिनल देने के लिए दन्यवाद देते हैं जो हमारे मारदर्शक और मित्र रहे जिसने हमारे लोगों को एक अच्छा जीवन जीने के पूर्ति के लिए सपने देखने की साहस की लोगों को प्रेम किया और प्रेम से उनकी सेवा की अपना जीवन दूसरों के लिए समर्पित किया एक गरीब और सादरन परिवार से आने वाले एक बच्छे पर इश्वर की क्रिपा और कलीसिया के योगदान से और अपने अच्छे गुणों का उप्योग करते हुए इतना विकासित करते हुए उसने इतनी असादरन उच्छाई तक पहुँच गए उसने हमारे आदिवासियों को जरखन को और बारत को सबों को गर्व लाया नाम रोशन कर दिया हमारे आदिवासियों को एक नया उच्छा गरिमा प्राप्त कर दी हमारे बच्छों को और यूवकं को एक जोती बन गया हीरा बारवे से आते हुए जरखन के लिए बारत के लिए दुनिया के लिए कुद हीरा बना हम तीन पापों की विशेश करके संत पापों की विशेश करके दन्यवाद कहते हैं जॉन पॉल संत पापा जिसने उसको कार्डिनल बनाया संत बेनेडिक्ट जो उसको सदा सम्मान से देखता था और वेटिकन के वीविन विबागों का सदस्य बनाया और संत पापा फ्रांसिस जो उसके बड़े प्यार से लेते थे, स्वागत करते थे और आज एक बड़ा अच्चा संदेश भी बेजा हम हमारे अपास्टलिक नूंसियो, आज बिशप लेपोर्दु जी रेली, और उनके सबी फूर्व अधिकारें को दन्यवाद देते हैं मिशस करके हमें याद है हमारा नून्सियो आज बिशप ले पॉल्ट जिरैली एक मीटिंग के लिए यहां एक दिन के लिए आया था उसका प्रोग्रम बहुत टाइट था हमारे फादरों से उसकी मीटिंग थी बीच में ही मुझसे कहा पता नहीं वो मुझे दूसरे बार मिले गाया नहीं मैं उलातू जाना चाहता है रात को रात के आठ बजे उलातू गया वापस आके फादरों के साथ बारा बजे तक दोबरा मीटिंग कर दिया इतना प्यार बिताया आज हमारा नून्सियो का प्रतिनिदी मुझेर अलबेर्ट तो नापोलितानों हमारे बीच में है उसको भी धन्यवाद देते हैं विशेश करके उसके परिवार की मैं याद करता हूँ और जिक्र करता हूँ एक बहुत ही विशेश परिवार जिसके माता पिता ने कार्डिनल के दिल में विश्वास बोया वो ही विश्वास लेके पुरोहित बिशव आज बिशव कार्डिनल बन गया सबी परिवारों के लिए एक उदारन जो विश्वास बोते हैं उसका फल भी मिलता है हम हमारे प्रिया आज बिशव फेलिक्स तोपो हमारे दर्म रांद के सबी पुरोहितों सबी दर्म समाजियों को दन्यवाद देते हैं क्योंकि वे हमारे प्रम प्रिया कार्डिनल को प्यार और सम्मान देते थे और देते हैं हम सभी सिवील अधिकारियों को के आबारी हैं राजपाल सीपी राधकृष्णन जिसने आज सुबह संत मारिया गिर्जगर में हमारे कार्डिनल को श्रदानजली दी बहुत अच्चे शब्द भी बोले श्री सीबू सोरिन जी जो कार्डिनल का एक विशेश दोस्त है उसकी भी आद करते हैं हमारे मुक्य मंत्री हेमन जी जो है उपस्तित मैं जरकंड और राश्टिस्टर के सभी राजनेताओं को दन्यवाद कर देता हूँ जो हमारे कार्डिनल को अती प्रेम और सम्मान दिखाते रहे हैं उन्होंने बहुत जन्ने आज ही कॉंग्रेस प्रेजिडंट मालिक अरजुन करगेजी की भी मैसेज आई है बहुत नेताओं ने वीडियो पेर भी मैसेज लगाई है हमें भी मैसेज बेज़े हैं अब सबों को बहुत बहुत दन्यवाद इस दिन को विशेश बनाने के लिए सफल आयोजना, सुविवस्ता, लौ एन ओर्डर के लिए हम पूरी सहयोगी प्रसासन, हमारे डीसी, हमारे एसेसपी, पुलिस फोस, हमारी कैबिनेट सेकरेटरी सबों को दन्यवाद देते हैं कि हमें इतनी मदद कर दी ये आज की आयोजन करने के लिए हमारे प्रिया कार्डिनल के दफन को, राजकिया दफन गोशित करने को से हम अपने आप को और आदिवासी समाज समानित महसूस करते हैं इससे हमें पता होता है कि सरकार और सभी राजनितिक पार्टी मानते हैं कि कार्डिनल का योगदान इस राज के लिए बहुत मुत्पून था और बहुत मुत्पून है ए प्रक्रिया आगे बढ़ाने के लिए मैं श्री बंदू तीरकी जी और फदर अजीत केस जिनोंने ए प्रक्रिया चीफ मिनिस्टर के पास लेके आगे बढ़ाई उनको आबारी हूँ सभी पुरोहितों को, दर्म बहनों को, दर्म समाजियों को, कतलिक सबा, महिला संग, यूवक संग, स्वेज सेवक की सराना करता हूँ जिनोंने अपने अपने योगदान इन दिनों में देती रहे हैं काडिनल के पारतीव शरीर को सम्मान के साथ मांडर से रांची एक भव्य जुलूस के साथ लाने दर्म बेदी की तयारी वहागिर्जाकर में विवास्ता सुन्दर गीतकान के लिए संथ आलबर्ट कॉलेज के सेमिनेरियन और कितिडरल के पल्ली पुरोहित फ़दर डेविड और उनके सहीयोग्यों को दन्यवाद देता हूँ फ़दर अजय कलको को भी और फ़दर प्रफूल बाड़ा और फ़दर तुबियस तुपो जिनोंने हमारे सेमिनेरियन के साथ इस सब दर्म विदी का आयोजन किया कारडिनल को एक अच्छी दर्म विदी की सदा इच्चा होती थी कि सभी पुरोहित कैसक पहने अच्छी तरह सी दर्म विदी चलाए या आज आप लोगों ने किया बहुत बहुत धन्यवाद आज बिशिप फिलीक्स तोपो मेरे तता रञांची माधरन प्रांट के सबी पुरोईतों की ओर से प्रसाशन सराना के ओर दन्यवाद के दो शबत उलातु के सभी विश्वासी सभी उलातु हॉस्पिटल में संतना के उलातु हॉस्पिटल में और मांदर के कॉंस्टेंट लीवन हॉस्पिटल में सभी डॉक्टरों को, नर्सिस को, डिरेक्टर्स हैं, उनको, फादरों को, सिस्टरों को, हम विशेश करके दन्यवाद बोलते हैं, हमारा कार्डिनल का क्याल किया, उसको अकरी तक एक अच्छा वियवार दिखाते हुए, स जो सदा कार्डिनल के दोस्त रहे, हमारे भी दोस्त बनने रहे हैं, जो कवरेज कार्डिनल के समाचर को दिया है, हमारे खूद के आज बिशप हाउस के मीडिया टीम को, आशित तोप और उसके टीम को, आप लोगों को दन्यवाद देते हैं, क्योंकि कार्डिनल के कारिया, सब पूरा दुनिया को आप लोग नें पहचान कर दिया सभी जो हमारे कार्डनल के प्यार करते थे इदेश में यहां डॉक्टर, इंजिनियर, प्रोफेशनल्स, नर्सेज और घरीब तक आम आदमी तक आप सबों को बहुत बहुत दन्यवाद जैसे इंग्लेंड में बोलते हैं, the queen is dead, long live the queen वैसा मैं भी बोलता हूँ, the cardinal is dead, long live the cardinal cardinal मर चुके हैं, लेकिन cardinal अमर रहे सबों को दन्यवाद मिस्दा के अन्तिम प्रार्थना के साथ में आज का तीसरा भाद समाप्त होगा, तब पश्चाथ दफन विधी की प्रार्थना यहीं पर प्रारंब होगी यहां की प्रार्थना समाप्त होने के परश्चाथ में जुलूस में पार्थिश चरीर को संत मरिया महागिरिजा घर में दफन के लिए साथ सम्मान लिया जाएगा इस कड़ी में सबसे पहले क्रूस धारी सेवक, मौमबत्ती धारी सेवक, महा महीम तेलेश फोर्थ पी तपो के पार्थिश शरीर, बिशप गण, पुरोहित गण, गायक मंडली, धर्म बंधु गण, धर्म बहने, सभी गढमान्य नागरिक, प्रतिनिधी गण और विश्वासी भाई बहन, जुलूस में यात्रा करेंगे, और उनका दफ़न की धर्म विधी, महा गिर्जा घर में संपन होगी, अभी आप सभी खड़े हो जाएंगे, अन्तिम प्रार्थना के लिए बहें सेुड़े हैं कמדना पर्क नंनुत्र, के अजड़ने हिरा हिरी दो प्रिदिय les Zip alarms थे हैंकर्डिली त glitterण़ tuh करूप भिल्व फेंस हैंकर्डिन ओैस neste क deed seems of leadership that he held in the church I years the to serve the people of God with pastoral zeal, kindness, and devoted service. He will be remembered for his life of faith, his fervor for the proclamation of the word of God, and his spirit of solidarity with the people entrusted to his care. He lived out his Episcopal motto, Parare Via Mondomini, Prepare the Way of the Lord, Preparing countless people to follow the pathways of the Lord towards greater union with God. On this occasion, the Apostolic Annuncio and the Apostolic Annunciator expressed their heartfelt condolences to all members of the Catholic Bishops' Conference of India, and in particular way to Most Reverend Felix Toppo, Archbishop of Ranchi, Right Reverend Theodore Mascarenas, Auxiliary Bishop of Ranchi, the priest, religious, and lay faithful of the Archdiocese of Ranchi, and most especially the family members of Cardinal Toppo who have gathered here. We join you in expressing profound gratitude for the late Cardinal's devoted service to the Lord and his Church, and for his particular care and compassion for the poor and needy. May God, our merciful Father, welcome the soul of Cardinal Toppo into the joy and peace of his eternal kingdom. To all those assembled for this Holy Mass of Christian burial and who mourned the death of Cardinal Toppo in the certain hope of the Resurrection, I would like to convey the nuncious prayers, extending the blessing of the Holy Father, Pope Francis, as a pledge of consolation and hope in the Lord. Amen. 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 Amen that God we found his best तब्य समझ कर, हम अपने भाई, अपने पिता, काडिनल तलस्पोपी टोपो की लास लाएं हैं, हम भरोसे के साथ पिता इश्वर से प्रात्न करें, जो सभी प्राणियों में जीवन का संचार करता है, जो शरीराच छीन दशा में दफनाय जाएगा, उसे इश्वर करें, और हमारे इस भाई, हमारे पिता को संतों की संगती में रखें, न्याय के समय वा इनके प्रती दया भाव रखें, ये मृत्यु से मुक्त होकर, और सभी किर्पारिणों से छुटकारा पाकर, पिता से मेल मिलाप कर लें, भले गड़िये की संगती में पधारें, और संतों के साथ अनन्त जीवन प्राप्त करें हेद आलू पिता तेरे हाथों में हम अपने भाई कार्डिनल तेलेस्फोर पी टुपो की आत्मा सौफ देते हैं हमारा दिड़ विश्वास है कि अन्तिम दिन ये उन सब के साथ जो खृस्त में मर गए हैं जी उठेंगे और खृस्त के साथ अनन्त काल तक जीते रहेंगे इस जीवन में उनके प्रती किये गए तेरे सभी उपकारों के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं इन वर्दानों ने हम सब के प्रती तेरा सने और संतों के साथ हमारा भाई चारा प्रकट किया है हे प्रभू द्यापुर्वक हमारी प्रातना सुन स्वरिकर आज हमारे भाई हमारे पिता के लिए खोल दे हम सब से ये भाई बिदा हो गए हैं विश्वास भावना से हम एक दूसरे को उस समय तक दिलासा देते रहें जब तक की क्रिस्ट से हमारा पुनर मिलन न हो जाए इस भाई हम तुस से और अपने इस भाई अपने पिता से सुदा सही उत रहेंगे क्रिस्ट से इस भाई क्रवेशर दे तूसर्थ नेरन हो अब नेरन हो सौने पे तरे सिहाथ वातू क्रवेशर दे तूसर्थ नेरन हो अब नेरन हो सादत गरेश आपाँ को अर्पित आप तरे प्रभ को दफन की धर्म विधी की प्रारम्बिक प्रार्थना समाथ हो चकी है तप प्रशाथ हम लोग बड़े समान के साथ में इस दिवांगत शरीर को जुलुस करते हुए संत मरिया महागिर्जा गहर की ओर ले जाएंगे ये जुलुस करम इस तरह होगा सबसे प्रथम में क्रूस धारी सेवक साथ में मौम धारी सेवक तप पस्षाथ महामहिम तेलेसफोर फीट टुपो के पार्थिश शरीर उनके पीछे रहेंगे समस्त बिशप गर्ण पुरोहिद गर्ण गायक मंडली धर्म बंधु गर्ण धर्म बहने सभी गर्मान्य नागरिक प्रतिनिधी गर्ण तथा सभी विश्वासी भाई वेहन हम लोग लोयला होस्टल के मुख्याद्वार से होते हुए डॉक्टर कमिल फर्थ रास्ता से आगे बढ़ते हुए जुलुस में हम लोग संत मरिया महागिर्जा घर में दफवन की अंतिम प्रार्थना तथा दफवन के जितने भी गतिविदियां होंगे समलित होंगे आप सभी से गुजारिश है कि इतनी बड़ी संख्या के लिए महागिर्जा घर में प्रयाप्त जगह नहीं होगी इसलिए अनासक रूप से हम भागं भागी ना करें यदि गिर्जा घर के अंदर हम प्रवेश कर पाते हैं तो प्रार्थना में वातवरन बनाय रखेंगे और जगह नहीं होती है भी तो हम लोग जहां रहेंगे वहीं से उनको स्रधाँजली देंगे दफ्वान के इस प्रक्रिया को हम पूरा करने में सहयोग करेंगे सभी वॉलेंटियोर्स से आगर है कि आफ जुलुस की इस यात्रा खो आगे बढ़ने के लिए सहयोग करेंगे सभी वॉलेंटियोर्स झाल झाल तू तू संतो तेरे रहो हम तेरे रहो शागत कर इसी आत्मा को अर्भी तेहाद करें प्रभु को करमे शर्दे दू तू संतो तेरे रहो हम तेरे रहो सागत कर इसी आत्मा को अर्भी तेहाद करें प्रभु को दू तू उटा कर इसी आत्मा को अर्भी तेहाद करें प्रभु को दू अगर में शक्तो से चिक्तरी तेह प्रभी तेहाद करें प्रभु को तेहाद कर इसी आत्मा को अर्भी तेहाद कर इसी आत्मा को तेहाद कर इसी आत्मा को अर्भी तेहाद करें प्रभु को अर्भी तेहाद कर इसी आत्मा को कर दो अर्भी तो कर दो अर्भी प्रभी झाल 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 मेरी मेरी की सुने ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा है भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में ये सुना तुझे को ही पुकारता हूँ तुख की इस घड़ी में ये सुना तुझ गोरी पुकारता तुख की इस घड़ी में इतनी चमक डिटोजन से नहीं छोटू हार्पिक से महेंगा होगा सिफ्ट चालिस का कितना ही चलेगा पूरे दो महिने तक हार्पिक के एक चक्कर से डिटोजन से बहतर सफाई उससे कम दाम में आई तो अब मैं भी हार्पिक हुआ हुआ है देको लुआ हाई देक मैं क्टको पॉआ हार्पिक और में हाजको पॉआ है कर देको वो ce रुआ है क्टा चेको अप्सलित व्रकुलेश एसंच बड़ान ये उれ दुख जी इस घड़ी में ये सूँ तुझे को ही उकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी मेरी मेरी की सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दागा मेरी गुहार सुन ले स्वामी मेरी मेरी की सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दागा दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दिखती इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दिखती इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी मेरी मेरी की सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी मेरी रही की सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दाना दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दिखती इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैंने अपना तेरे ही स्वर्क राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्क राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दाना दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचीरता दाता है जग के रचीरता दाता दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा है भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी मेरी मेरी की सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले सुन तुझे को ही पुकारता हूँ तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझे को ही पुकारता हूँ दिखती इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ कि सुने ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्क राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही तो कारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी तुझे को ही सुना रहा हूँ तुझे को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में येसु तुझे को ही पुकारता हूँ ये तुझे इस घड़ी में ये सु तुझे को ही पुकारता हूँ कोद में उसको संजित करे तुझे कोद उठाकर इप राज में ये पुकारता हूँ पुकारता हूँ पुकारता हूँ तेरे नहो अप तेरे नहो स्वाजत करे से आत्मा को पुकारता हूँ पुकारता हूँ ही पुकारता हूँ ही पुकारता हूँ ही पुकारता हूँ साथ तरे दूत सांत सब अभजे अपया साथ निवाद इनीश्वर की दूता सांतो तेर नहो अब तेर नहो साथ तेरे सी आत्मा को तेरे की दयात करे प्रभु को कर दो तेरे की दो तेरे की दो तेरे की दो तेरे की दोग्चा बढ़ाद कर दो तेरे की दोग्यास्वर की दोग्चा जाए नहो बढ़ाद मन्ने वाब बुलोने तु अपनी तब को मन्ने वाब बुलोने मन्ने वाब बुलोने तु अपनी तब को मन्ने वाब बुलोने पेकर पिता जो सब काता तु अपनी तब को मन्ने वाब बुलोने तु अपनी तब को मन्ने वाब बुलोने क्या लग करो तु मरो ही क्या लग करो तु म पाके क्या लग करो तु मराहि तु मरो ही क्या लग करो तु म पाके मन्ने वाब बुलोने तु अपनी तब को मन्ने वाब बुलोने मन्ने वाब बुलोने तु अपनी तब को मन्ने वाब बुलोने क्या जो प्रसमाइन वाब बुलोने तु म करो तु म करो तु म अनला तुम रभु का जा अनुखम है उसे का ना अनला तुम रभु का जा अनुखम है उसे का ना मन में वाँ बुलो ने तुम अपनी त्रभु को मन में वाँ बुलो ने मन में वाँ बुलो ने तुम अपनी त्रभु को मन में वाँ बुलो ने कर दोंता है किसे का जाथ आराइञग तुम आरा खाप बुल जाभु को मन में वाँ़ाग्वा जराटा भ्लाय Trutot अ अ कोप उद एक उता आइ करा आदा है प्टार पुट्र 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 पुट्स पुट्राट्म के नाम पर हे प्रभु येसु ख्रिस्ट तीन दिनों तक कबर में रहकर तुने अपने भक्तों की कबर पुट्र की इसलिए हम बिश्वास करते हैं कि यदे पी हमारा शरीर प्रिथ्वी के गर्म में रखा जाता है हम तेरे ही समान जीव ठेंगे हमारे भाई हमारे पिता कार्डिनल तेलेस फॉर पीटो पो का शरीर इस कबर में उस घड़ी तक बिश्राम पूर्वक पड़ा रहे जब तू जो पुनरुथान और जीवन है हमारे इस भाई को पुनर जीवित और आलोकित ना कर दे हे प्रभू सरग राज में ये तेरे मुक मंडल की जोती से शुशोवित रहे जहां तू युगान युग जीता और राज्य करता है हुआ है झाल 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 हे सर्शक्तिमान ईश्वर सर्शक्तिमान ईश्वर पिता ने हमारे भाई कार्डिनल पीटो पो को इस अंसार से बुला लिया है इसलिए हम इनका शरीर उस मिट्टी में रख रहे हैं जिसे से यह बनाए गया था मृत को में से सर्वपरत हम ख्रीष जीवट है हमारा बिश्वास है कि ख्रीष हमारे नश्वर शरीर को पुनर जीविट करके अपने मही मा मही शरीर के समान बना देंगे हम लोग अपने भाई कार्डिनल पीटो पो के लिए प्रभू से निवेदन करते हैं कि वा इनको अपने परम शान्ती के निवास में ले जाए और इनकी देह को अंतिम दिन पुनर जीवित करें हे सर शक्तिमान पिटा तुने अपने पुत्र येशु को मृत को में से जिलाया हम पूरे भरोसे के ताजसे प्राटना करते हैं अपने विश्वासिंग को मुक्ति प्रदान कर हमारे महमहिम कार्डिनल तेलसफोर्ट पिटोपो को बप्तिसमा में अनन जीवन की जमानत मिली थी अब अपने संतों की संगति में इनका स्वागत कर हे पिता हमारी प्रार्थना सुन इन्होंने ख्रीस्ट का शरीर अनन जीवन का भोजन ग्रहन किया था इनका शरीर अन्तिम दिन पुनरजीवित हो जाए महमहिम कार्डिनल तोपो इस प्रीथी पर पुरोहित का कार्य करते थे अब तु स्वर्ग के पूजन समारों में इनका स्वागत कर हम अपने मृत भाई बहनों, संबंधियों और उपकारकों के लिए प्रार्थना करते हैं तु उन्हें पुन्या कर्मों का इनाम दे जितने लोग पुनुरुथान की आशा में शान्ती की नीन सो रहे हैं वे सब तेरे प्रत्यक्ष दर्शन करें जो अपने प्रिय जन्म की मृत्यु पर शोक मनाते हैं उन्हें तु कृपा करके सहायता और दिलासा दे हम सब को जो तेरी उपासना करने यहां एकत्र हुए हैं तु अपने प्रताप मेराज्य में बुला ले हम सब मिलकर उसी प्रात्ना को दुराएंगे जिसे हमारे प्रभू ने हमें सिखाया है हे पिता हमारे प्रणाम मरिया हरो कि हम सब कि हमारे प्रणा कर दु है हमारे अफिता हमारे व्रोप व्रणाwe झाल झाल जिन्द के मेरे जिन्द जिन्द के मेरे जिन्द कुझे में समाई है आशा है तुझ में प्रगो आश में आया प्रगो सांते दे मुझे सांते दे मुझे आशा है तुझ में प्रगो आश में आया प्रगो सांते दे मुझे सांते दे मुझे सिंदे केरी सिंदे के तुझ में समाई है तुझ में समाई है तुझ में प्रगो आश में आया प्रगो आशी से दे मुझे आशी से दे मुझे सांते दे मुझे आश में आया प्रगो आशी से दे मुझे आशी से दे मुझे सिंदे केरी सिंदे केरी तुझ में समाई है तुझ में समाई है कि तुझ में आशी से दे मुझे कि अद्ळिय बन्याद यहल्क अवयं आशी मुझे ढ़ना मुझे विश्वास तुझ में प्रभु आप से हो यां प्रभु प्रेम से का मुझे प्रेम से का मुझे विश्वास तुझ में प्रभु आप से हो यां प्रभु प्रेम से का मुझे प्रेम से का मुझे जिंदगे मेरे जिंदगे तुझ में समाई है तुझ में समाई है जिंदगे मेरे जिंदगे तुझ में समाई है तुझ में समाई है आशा है तुझ में समाई है तुझ में प्रभु आज से आया प्रभु शांत्री दे मुझे शांत्री दे मुझे तुझ में प्रभु आज से आया प्रभु शांत्री दे मुझे शांत्री दे मुझे शांत्री दे आज से आया प्रभु आज से आया प्रभु आज समाई है तुझ में समाई है रोसा है तुझ में प्रभु पास मैं आया प्रभु पासे सिदे मुझे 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 तुझ में समाई है तुझ में समाई है पासे सिदे मुझे पासे सिदे मुझे क्योंक्त पासे सिदे मूझे पासे सिदे । झाल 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 एक तिन हम जाएंगे वरिक्रास के सामा दरीया को दिखे वरिक्रास के सामा स्वरिया को दिखे हम आरे के मीमा स्वर्ग्रास स्वर्ग्रास तिर दिन हम जाएंगे वरिया को सदा वी जय ही देखेंगे स्वर्ग्रास के साथ जो भी गदूएंगे हम जाएंगे आश्या इस पिर्दी में, मरिया हे माँ, अल्वारे संदक में, वर्दी रेक्षा। आश्या इस पिर्दी में, मरिया हे माँ, अल्वारे संदक में, वर्दी रेक्षा। आश्या इस पिर्दी में, मरिया हे माँ, अल्वारे संदक में, वर्दी रेक्षा। आश्या इस पिर्दी रेक्षा। आश्या इस पिर्दी रेक्षा इसे, पिर्दी रेक्षा। झाल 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 तुझको ही पुकारता हूँ मेरी गुहार सुन ले स्वामी तुझको ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझको ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझको ही पुकारता हूँ दुख की इस घड़ी में ये सुन तुझको ही पुकारता हूँ मैं तुझी इस घड़ी में लेजू कुझ को ही उकार बाव सुन ले स्वामी मेरी मेरी की सुन ले स्वामी तुझ को ही सुना रहा हूँ भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में भेजा है मैने अपना तेरे ही स्वर्ग राज में ये आत्मा ग्रहन कर है जग के रचियता दादा दुख की इस धड़ी में ये सु तुझे को ही पुकारता हूँ दुख की इस धड़ी में ये सु तुझे को ही तो कारता हूँ आरिक शिष्य है तेरे जड़नी की रहा हूँ जारे दहो रभ तुछ पर है आज समारे दिनी हमारे तु सुझ लेगे रूद निक्वाई तो देश सहारा आज शक्र और जीवन तो सुझ लेगे रूद मार्ग देरा हो अपनाया सित्य पर हो अपनाया मार्ग देरा हो अपनाया सित्य पर हो अपनाया बर्ग दुने उसको बुलाया बर्ग जीवन तेरा मार्ग दुने उसको बुलाया मार्ग जीवन तेरा मार्ग सत्य और जीवन तो रग दुझ पर है आज समारे बिंदे हमारे तो सुन ले प्रभू दुनाय को देश सहारा मार्ग सत्य और जीवन तो आज समक्रों जाने कहा अध्यानि हम शिश्यरते संगतिया जाने कहा चलसन अब तू रभु एवे वे वे चलुए में सर्द राज में चलसन अब तू रभु एवे वे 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 चलुए में सर्द राज में मात सत्य और जीन तू रभु तुझ पर है आज समारी मिंती हमारी तू सुन ले प्रभु एप्वाई को तेरे सहाया मात सत्य और जीन तू प्रिये भाईये बेहनों बड़े गमगीन और बहुत सोक में वातवरण में अब हमारे दिवांगत स्वार्गे कार्डिनल तेलस्फोर प्लासिदियूस तुपो को हमारे बीच में लाया जाएगा पीछे वाले प्रभेश द्वार से बेदी तक उन्हें लाया जाएगा उनके समान में सब कर हम खड़े रहेंगे इधर उधर आना जाना ना करें बलकि अपने जगह में रहें फादर जोर्ज के अगवाई में अभी पार्थियूस शरीर को सनाय सनाय हमारे बीच में ला रहे हैं शांति पूर्वक हम उनका दर्शन करेंगे मन ही मन उन्हें स्रधान चले देंगे पुर्वक पुर्ण करेंगे यंश रहे हैं रहे हैं कर दो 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 कर तुजियो प्निय दोसे, तो कुँ्स वेतारे, तुबियो साजू स्थते, मुझे दिन मैं हूँ बेचा तू मेरे दिनी एक्रिपा से सुपता का तेरे हाँ मैं आख तेरे पाँ एक्रुपी पाँ मैं तू मुझे अक्रिपा से जो तू से है तू आख की देता है आख तू पिशारे को आख तू आख तू साहँ शार कया आख तू आख तू प्रुपी पाँ मैं आख तू आख तू आख तू आख तू पाँ तो मुष्मी अप्नी दोसे जो कुष्मी बैदावे तो मुष्मी अप्नादा भर गहिस के जिता जिह प्यूस्थ मेरो जो कुष्मी अप्नी आते आनो सब्स्थ्मी अप्नादा प्रुट अधरे पाह्स प्रवसे इप्राप से बारे तो मुझ रिपक्री बारे जा प्रुट से बारे मैं आज़ तेरे पार वे दिवांगत तेलस्पोर के दिल से निकलने वाले शब्द रहे हैं जो कि उनका सकरात्मक सोच को रखता है और उन्हों ने इसी के उसूलों के अनुसास से वे सकरात्मक और बहुत आशावान धंग से अपना जीवन व्याथीत किया है आज संद पावलुस के शब्दों में वे कहते हैं दूसरे तेमिथी अध्याय चार वचन संख्याद छे और साथ में मैं प्रभु को अरपित किया जा रहा हूं मेरे चले जाने के समय आ गया है मैं अच्छी लड़ाई लड़ चुका हूँ अपनी दाड़ पूरी कर चुका हूँ और पोन रूप से इमनदार रहा हूँ निश्चित रूप से सन 1949 से 2020 तक 84 वर्स की इस लंबी यात्रा में स्वर्ग ये काडिनल तेलेसफोर पी दोपो ने अपनी इस यात्रा को तै कर शुका है उन्हें अब स्वर्ग में आनश्वर मुकुट का पुरुस्खार स्वरुप मिल रहा है प्रकाशन ग्रंत अध्यादो वचन संख्या 10 और 11 में प्रभु का वचन कहता है तुम मृत्यू तक इमंदार बने रहो और मैं तुम्हें जीवन का मुकुट प्रदान करूँगा विजाई को दुत्ये मृत्यू से कोई हानी नहीं होगा अर्थात योहन का सुसमाचार अध्याद 42 में प्रभु कहते हैं मेरे पिता की यहां बहुत से निवास स्थान है योहन का सुसमाचार अध्याद 10 वचन संख्याई 25 और 26 में इसा ने कहा पुनुरुथान और जीवन मैं हूँ जो मुझ में विश्वास करता है वह मरने पर भी जीवित रहेगा और जो मुझ में विश्वास करते हुए जीता है वह कभी नहीं मरेगा आज के इस संताप्त भरे वात्त वरण में ना किवल यहां एकत्रित हैं वो छुद्ध और आश्रुधारा हमारे आखों से बह निकल रहे हैं बलकि हमारे पूरे इस इलाका में सन्नाता और मातम छागिया है ना किवल इस इलाके में लेकिन पूरे दुनिया में जो महा महीम तेलेस्फोर को जानते थे संत पापा भी इस खबर से बहुत शुद्ध हैं और इसलिए वे एक सोक संदेश समयतना संदेश हमारे ले भेजते हैं जिनको की अभी उसे पढ़ा जाएगा हमारे संत पापा की प्रतिनिथिक रूप में आये हुए रेबरें मौंसिन्योर अलवेर्टो नेपतालिनो आकर के संत पापा का जो सोक संदेश है उसे पढ़ कर सुना आएंगे the representative from the Holy Father is going to read out the condolence message before us which will be presented by most Reverend Monsignor Alberto Nepatallino I request him to read out on behalf of the Pope कर दो कर दो कर दो कर द Northern लुटत्त बेस्ट खिशो ल व्हाल स्वाशिछिक्स अंनुT झा उन्थ्gestव लुब कर दो Help कर दोक दूर्हथ भू कर दो जोके थानित Swaroku क्तिस्वच्प टॉट्टो फ्ञ सूकर समयम्नियू कभाननी स्वान बेली सूब है कड मेरी कायां था समय पाजकल प्काराण है। झारान की टूराम पमिप्सकॉा इप शबार से मिना दोटीप his service was always marked by zeal for the spread of the gospel devotion to the holy eucharist and the generous pastoral care of the poor and those in need to all who mourn cardinal topos passing in the sure hope of the resurrection i cordially impart my blessing as a pledge of consolation and peace in the lord franciscus and now i will read the message sent by the secretary of state please accept my condolences at the passing of cardinal topo and the assurance of my prayers that our merciful lord will grant him into the world of his faith and of his tireless laborers for the church cardinal pietro parolin secretary of state santa papa nebhi anubhao kiya ki in ke jane se bahot hi chhati pohche hai sampun vishwa ki kalisya ke liye aur aaj humare saath hai savedan sandesh ke madhyam se vay humare saath chudhe we would like to thank you most reverend monseigneur alberto nepatalino for presenting the message before us tatsvashat cbci cbci catholic bishop's conference of india ka savedna patr ko pardh sunanane ke liye sraday father nicolas barla ji ar hai hai mein unhae maik far amantrit karta hoon message from the president catholic bishop conference he was a priest for more than 54 years a bishop for about 45 years and he was a cardinal for 20 years today as we bid adieu to this great leader of the church in north india we remember the innumerable qualities that he possessed he was a person who had all the qualities of the shepherd he was easily approachable a very generous affectionate and compassionate person to the poor and the marginalized and he became the voice of his people we have many good memories with him as we walked with him on many occasions I wish very much that I was present in person but because I have to be part of the synod in Rome I send this message of heartfelt condolence to the archbishop of ranchi most reverend felix topo and to my fellow bishops and the priests and brothers and sisters of various religious congregations and to all the lay faithful of the ranchi diocese please accept our condolences from all the bishops of the catholic bishops conference of india I had personally informed our holy father Pope Francis about the demise of cardinal topo and the holy father cherished his good memories about him and he asked me to convey his condolences and prayers to all of you dear archbishop felix topo at this moment we wish that the archdiocese of ranchi may grow from strength to strength guided by the lofty ideals and plans said by your precede sir cardinal teles for topo the church in india mourns for him today and entrusts him to the lord who has called him to the heavenly abode he has prepared cardinal topo teles for has thought the good fight has good fight has finished the race and has kept the faith may cardinal teles for rest in peace may his spirit continue to guide the church in india thank you archbishop andrew thaja president catholic bishop conference of india Ph premieres of india bhahrat ke sabhi bhishpok ke nahm se abhi catholic bishop bishop conference of india ke prati knidhi naye president ki oh squishy jo s a unhang Halloween s a Aham nyeh hemare saha jsoumne hi harad kha X also Co o हमारे छोटा नागपूर के एक महान व्यक्तित्व के धनी व्यक्ति थे, जिनों ने अपने मेश पाल ये कारिया द्वारा संपूर्ण कलीस्यक का वो रक्षक और मागदर्शक बन करके कारिय किया है, उनका कारिया बहुत ही सराहनिय रहा है, तो ये सुन्दर संदेश के लिए सावेदना और साहनुभूति भरा संदेश के लिए हम पूरे काथलिक कांफरेंस अबिशप्स कांफरेंस और इंडिया को धन्यबाद कहते हैं, किसी भी व्यक्ति का और विशेश करके महानुभूतियों का जीवन के बारे में कहना चाहेंगे, तो हमारे लब्ज कम हो जाते ह लेकिन फिर भी आपचारिकता निभाने के लिए मैं अभी स्रदेफाद थ्यदोर तुपो को आगरह करूंगा माइक पर कि वे आकर के हमारे दिवांगत महामाहीम तेलेस्फोर्ट पी तुपो के जीवन गाथा के बारे में पढ़ करके सुनाएंगे महामहीम तेलेस्फोर्ट प्लासिदो स्टुपो की जीवनी 15 अक्टूबर उन्येश साव उन्चालिस से चार अक्टूबर दो हजार तैस तक महामहीम कार्डिनल तेलेस्फोर्ट पी तुपो का जन 15 अक्टूबर उन्येश साव उन्चालिस में चैनपूर पारिश के गाउं ज़र गाउं जीला गुमला में हुआ था उनके पिता श्री अम्रोज तुपो एवं माता श्री मती सोफिया खल्खो के दस पुतर पुत्रियां थे महमहिम कार्डिनल पी टुपो माता पिता की आठुवी संतान थे परिवार में कोई भी नावकरी पर नहीं थे उनके माता पिता क्रिसी काम में सनलिप्ट थे निसंदे उनके माता पिता को गरीबी में अपने बच्चों के लालन पालन एवं सिक्षा दिक्षा में मुश्किल दौद से गुजरना पड़ा उन्होंने प्रारंबिक सिक्षा गाउं में पूरी की तथा माध्यामिक सिक्षा बर्वे नगत से और उच विद्याले की सिक्षा बर्वे हाइस्कोल चाहिनपूर से पूरी की उन दीनों बिल्जियम के ये सुस्त समाजी मिस्णरी के रूप में तिलेस्फोर के गाउं आया करते थे उन्हें देखकर उसके मन में बिजली काउंद गई उसने सोचा यदि बिल्जियम के प्रोहित अपने घर परिवार और अपना सब कुछ छोड़ कर भायनक जंगलों और नदी नालों को पाथ कर सुसमाचात सुनाने के लिए साथ समंदर पार गरीब आदिवासियों की सेवा के लिए आ सकते हैं तो मैं उनके समान क्यों नहीं बन सकता यह प्रशन उसको प्रोहित बनने के बाद भी जग जोड़ता रहा बिल्जियम के प्रोहितों से प्रभावित होकर उन्होंने संथ अलवच सिमनरी राची में दाखिला लिया संथ जेवियर्स कॉलेज राची से स्थानक स्नातक की डिगरी हासिल की और राची विश्व विद्यालाई से एम्मे की पढ़ाई पूरी की तदपशाथ दर्शन सास्तर की पढ़ाई संथ अलवच कॉलेज में जारी रखी उसने अर्बन पॉन्टिफिकल यूनिवर्सिटी रोम से इस शास्तर की पढ़ाई पूरी की आठ माई 1979 में धर्मादेश फ्रांसिसकुस के द्वारा सुजज़ लाइन के बासल में उसका प्रोहिद अभिसेख हुआ महा महिम तेले स्पोर्ट पी टोपो बहुत सी भाशाओं के ग्याता थे कुरुख, सादरी, हिंदी, इंग्लिश, इटालियन, लाइटिंग, जर्मन और संथाली रोम से वापस लौटने के बाद उन्हें संथ जोसिफ स्कूल तौर्पा में न्यूक्त किया गया तथा कुछ समाई के बाद उसी विद्यालाई के प्राभारी बनाया गया 1976 में उन्होंने लीवंस बुलाहज के अंदर तौर्पा की स्थापना की एवं उसके प्रथम निदेशक बने उसके बाद वे महाधर्माध्यक्ष पियूस करकेटा के सचिव बने आठ जून 1978 को वे दुमका के धर्माध्यक्ष चुने गए और उसका आदिस वाक्या था प्रभु का मार्ग तैयार करो साथ अक्टूबर 1978 को संतेरेसा बाली का विद्यालाए दुधानी में उन्हें दुमका के दुट्टिय धर्माध्यक्ष के रूप में अभिशिक किया गया आठ नुबेंबर 1984 को संत पिता जोन पॉल दुईतिय के द्वारा राची के कोजुदर धर्माध्यक्ष निउत हुए राची में रहने के दौरान चार आगेस्ट 1985 को उन्हें राची महाध्रम प्रांट के महाध्रमाध्यक्ष के रूप में पदोनत्ती मिली 25 आगेस्ट 1985 को उन्होंने पूर्ण रूप से अपनी जिम्मेदारी संभालने की पतिग्या की जैसे ही उन्होंने राची के महाध्रमाध्यक्ष के रूप में कार्याभार संभाला उन्होंने कलीसिया के विकास के लिए अपनी योजना और दृष्टी कोन को ब्यक्त किया महाधरम प्रान्थ के लिए उनके द्रिष्टी कौन को इन शब्दों में ब्यक्त किया गया था अनिमेशन, कॉन्सोलिडेशन, एंड एक्स्पेंशन और राजी की कलिश्या को संगठित और अनुशाशित बनाने का उनका सपना था और लगातार उन्हों ने इसके लिए काम भी किया छोटा नागबुद की कलिश्या के लिए उनका द्रिष्टी कौन और जारखंड के आदी वासियों के लिए उनकी प्रगत्ति श्रील योजना की भारत के बिशपों के बीच में बहुत सरहना की जाती थी आज हम उनके कामों को अपनी आखों से देख रहे हैं कि उनके सभी काम महा धर्म प्रांट में कलिश्या की बेहत्री के लिए उनके सपनों को साकात करने की और उन्मुख है महा महीम ने हमेशा जाती धर्म अमीर गरीब का भेद भाव किये बिना लोगों की भलाई के लिए काम किया हर कोई उसके पास आ सकता था और खुल कर अपनी बातें साज़ा कर सकता था उनके जीवंत ब्यक्तित्वा ईश्वर ये चेतना और लोगों के विकास में गहरी रुची ने कई लोगों का ध्यान अकर्शित किया उन्हें आदिवासी होने का हमेशा गर्व था और आदिवासीों के हित्तों के लिए हमेशा मजबूती से खड़ा रहा उन्होंने आदिवासीों के मुद्दों को राष्ट्रिय और अंतर राष्ट्रिय बैठकों में उठाया चाहे हम इसे स्विकार करें या ना करें वे आदिवासी कलिस्या के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक थे जिन्हों ने हमेशा आदिवासी कलिस्या को दुनिया के सामने प्रस्तुत किया अपने नित्रित्वा के माध्यम से वे सभी इसाई समुधायों को एक समुध में लाए इसके अलावा उन्होंने राची में सदेव सद्भावना मंज को संरक्षन दिया और उसे प्रोटसाहित किया उनके काम में मन की ताकर और इमंदारी जहलकती थी जिसने उन्हें अधिक लोग प्रिये बना दिया और देश के भीतर और देश के बाहर भी काई लोगों का दिल जीत लिया हमें उन्हें राची के महाधर्माध्यक्ष के रूप में पाकर गर्व है कार्डिनल तेले स्पोर्ट पी टुपो की उपलवधिया धर्म प्रांतिये स्थर पर छित्रिये स्थर पर राश्ट्रिये स्थर पर और अंतर राश्ट्रिये स्थर पर उन्होंने काम किया है जो सराहनिये है जैसे धर्म प्रांतिय इस्तर पर उन्होंने सोचल डेवलप्मेंट सेंटर रांची लीवन्स वोकेशन सेंटर हुलहुंडू लीवन्स अकाडमी लोहरदग्या लीवन्स मेमोरियल होस्पिटल हीरा बार्वे डॉन बोसको यूथ सेंटर बर्यातू फादर कॉंस्टंट लीवन्स होस्पिटल और रिसेर्च सेंटर मांडर उसी के प्रयास से राजा उलहातू के चैट्स को माइनर बसिलिका का दर्जा मिला ये सब उनकी दुर्दर्शिता का फल है इसके अतिरिक्त उन्होंने कई नए पारिश और मिश्ण स्टेशन की शुरुवात की धन प्रांत में उन्होंने आधा से अधिक प्रोहितों को अभिशेक प्रदान किया साथ ही पचास से अधिक धन संग्यों के लिए धन प्रांत में अस्थान दिया छेत्रिय स्थर पर उन्होंने तीन नए धर्म प्रांतों का निर्मान किया गुमला, सिम्डिगा और खूंटी उसने चोबिस धर्माध्यक्षों का अभिशेक किया सभी धर्म प्रांतिय धर्माध्यक्षों को एक साथ लाना और उनकी अगवाई करना इन सबका स्रे काडिनल को भी जाता है राश्ट्रिय स्थर पर वे दो बार कॉंफरेंस ओफ काटलिक बिशफ बिशफ कॉंफ इंडिया के उपाध्यक्ष रहे उनने सव अंठनबे से दो हजार दो तक CCBI के अध्यक्ष दो हजार दो से दो हजार पाँच तक और वे दो बार काटलिक बिशफ कॉंफरेंस ओफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में दो हजार चार से दो हजार आठ और दो हजार ग्यारह से दो हजार तेरह तक भारतिय कलीसिया की अगवाई की CBCI के संरक्षन में ग्यान गराम मेडिकल कोलेज उनका द्रीम प्रोजेक्ट था अंतर राश्ट्रिय इस्तर पर राश्री रे जूका ओके युई कव्यि जो lawsuit अबशन के कोव सिंड शिर्डीभ के अवडियोस का वंडिय लोग newest श कर उंड आफ यार्स कर दिय्ग्व में दोव ज हून कोप अंत में हम केवल इतना ही का सकते हैं कि राची महाधरम प्रांत की देख भाल करते हुए महामहिम निश्चित रूप से एक प्यारे चरवाहे सक्षम नेता और कुशल संगठन करता साबित हुए एक ऐसे तथ्या जिसे अंतर राश्ट्रिय स्तर पर स्वीकार किया गया उन्होंने अपनी ब्यापक द्रिष्टी महान मिश्नरी उत्सा और अद्वीत ये द्रिर्टा से कलिस्या का मार्ग दर्शन किया संचिप्त में कहा जाए तो महामहिम ईश्वर के भाय रखने वाले ब्याक्ती थे सु समचार के मूल्यों पर आधारित जीवन जीते थे जिम्मेदार और कतब्य प्रायन थे हमें सब नियाई के लिए खड़े रहते थे एक अच्छे नेता मृदु भाशी, दूर्दर्शी, मिश्नरी, सरल, बिनमर, दयालू, छमाशीर और साव्मिय स्वाभाव के थे यही कारण है कि लोग उसे इतना अधिक प्यार करते थे 21 अक्टूबर 2003 को संद पिता जोन पॉल दूइतिये ने महाधर्माधेक्स तिलेस्पोट पीग टुपो को कॉलेज ओफ काडिनल्स में शामिल कर जारखन की कलीसिया को गवरानविंत किया कातलिक कलीसिया के ऐसे सम्मानिय पद से नवाजे जाने वाले वे एशिया के प्रथम आदिवासी काडिनल बने छोटा नाकबुर की कलीसिया ऐसे हजारों कारणों से उन पर गर्व करती है जन्वारी 2004 में वे दो साल के लिए CCBI के अध्यक्ष चुने गए उनमें आसाधरन अवलोकन करने, समझदारी से लोगों को राह दिखाने धार्मिक जीवन जी ने आउ धार्मिक विचार व्यक्त करने की असिम छमता थी जरूरत मंदों की सेवा के लिए उसने अपना संपूर जीवन समर्पित कर दिया उनकी देयालुता और उदार्ता के कारण उनका ब्यक्तित्वा लोगों के बीच चमकता रहा उनके सनेही आचरन ने अनेक मित्रों और प्रसंसकों को अकर्षित किया छोटा नागपूर की कलीसिया के विकास को लेकर उनकी दुरदश्चिता काफी सराहनिय थी कारडिनल तिलेस्पोर्ट बिभिद गुन्णों के धनी थे कुछ तो उन्होंने जनम से ही और अन्य गुन्णों को अनुशासन और अलोकन से हासिल किया वे ब्यवारिक और स्रेश्टा की अपेक्छा करने वाले ब्यक्ति थे सुब्यवस्था और नियमित्ता उनकी पाचान थी उनकी इमानदारी नमर्ता सरल जीवन उदार्ता शांती प्रियेता साहस सज्जन्ता तथा आतम विश्वास उनके महान ब्यक्तित्वा को इंगित करते हैं महा महिम का आध्यात्मिक जीवन सरल और उतक्रिष्ट है वे प्राथना एवं विश्वास जैसे गुन्नों के धनी थे उनका पवितर युखरिस्त के प्राती प्रेम पवितर हिरिदय की भक्ती तथा माता मर्यम से सनेव पूर्ण लगाओ उसकी आध्यात्मिकता को दिखाता ह है पवितर संसकार यवं प्राथनाई उनके अनश्वर उर्जा और शक्ती के स्रोत थे बियस्तता और अस्वस्त रहने के बावजूद रोजरी यवं कलीशिया के प्रात्ना के लिए समय निकालते थे महा महिम कार्डिनल तिलेस्पोर टुपो की मिरीतियों ना सिर्फ छोटा नागपुर की कलीशिया के लिए बलकि पूरे भारत की कलीशिया के लिए एक बड़ी छती है बिशप थेओदोर मस्करिनस के सब्दों में हमने ना सिर्फ कार्डिनल तिलेस्पोर को खोया है किन्तु एक मित्र मार्ग दर्शक को खोया है जिसने सपने देखने का साहस किया महा महें कार्डिनल तिलेस्पोर पी टुपो के निधन के साथ एक स्वर्निम काल का अंत हो गया या शायद उनके सपनों को पूरा करने में हमारी साभागी था एक नए स्वर्निम काल की शुरुवात करेगी महा महें कार्डिनल तिले स्पोर्ट पी टुप्पो को हम कभी भूल नहीं पाहेंगे उनके आसाधारन योगदान के लिए चिरकाल तक हम उनके अभारी वा रिन्नी रहेंगे इसलिए आज हम कह सकते हैं कि उनकी महान्ता से प्रेम करते हैं और उनके लिए प्राण्थ ना करते हैं कि इश्वर उनकी आत्मा को अनन्त शांती प्रदान करें उन्हें उनके कर्मों का इनाम दें धन्यावाद अन्यावाद स्रदेफ पादर आजित खेस एस जे यहां उपस्तित प्रिये भायों एवं भहनों छोटनागपुर की स्पावन धर्ति पर हम सभी अपने अति प्रिये काडिनल तेलसफोर पी टुपो की दिवंगत आत्मा के लिए इश्वर को धन्यवाद देने और विशेश रूप से उनके लिए प्रार्थन करने के लिए हजारों की संख्या में जमा हुए हैं मैं अति माननिये महाधर्माद्यक्ष फेलिक्स टुपो एसुसमाजी सहायक धर्माद्यक्ष अति माननिये थेदोर मस्करेनस एसफेक्स और राची महाधर्मप्रांद की अस्थानिय कलीशिया के नाम पर आप सबों का हार्दिक स्वागत करता हूँ यह प्रभु की योजना और क्रीपा है कि इस आउसर पर भारत की बिभिन कोने से हमारी कलीशिया के चरवाहे महाधर्माद्यक्ष धर्माद्यक्ष संथ पापा के प्रतिनिदी मौंसी नोर अलबर्तो नापलोईतानो अन्य ख्रिस्ते समुदाई के धर्माद्यक्ष पास्टर्स बहुत बड़ी संख्या में पुरोहित गन धर्म बहने धर्म बंधु और विश्वासिस समुदाई जमा हुए हैं इस धर्मिक अनुष्ठान में हमारे प्रिये कार्डिनल तेलेस्पोर के कई मित्र, शुप चिंतक और राज्य सरकार के कई प्रसाशनिक अधिकारी, राज्या और केंद्र सरकार के प्रतिनिदी, बिधायक, सांसद और सभी समुदाई, धर्म और जाती के लोग शामिल हो रह हैं, मैं आप सबों का अति माननिय महाद्रमाद्यक्ष फेलिक्स टपो एसु समाजी और सहायक विश्व थेदोर मस्करहनस, ऐसे फेक्सी की ओर से इस धार्मिक अनुष्ठान तत पश्चात दफन क्रिया में शामिन होने के लिए हर दिक स्वागत करता हूं, अब मैं अति मा अनियवर महाद्रमाद्यक्ष फेलिक्स टपो को इस धार्मिक अनुष्ठान में हमारी अग्वाई के लिए शाद्र आमंत्रित करता हूं, हम सब खड़े हो जाएंगों, पिता और पुत्र और पवितर आत्मा के नाम पा, हमारे प्रभु यसुक्रिस्त के क्रिपा, इश्वर का प्रेम और पवितर आत्मा का साचरिया, आप सबूं को प्राप्धों, प्रिये भाई अर्भानों, हम सरगिये महाधर्माजच तेलेस्वर काडिनल पीटोपो के दफन, दफन के समारोही मिस्सा में भाग लेने के लिए यहां एकत्र हुए हैं, दफन का यहां मिस्सा हमारे लिए एक पवितर और गंभीर छन है, हमारे प्रिये काडिनल को बिराई जित्य समय, देते हुए हम ईश्वर से करबत प्राथना कर रहे हैं, कि उनकी आत्मा अनन्त शान्ती प्राप्त करें, इसके साथ साथ हम ईश्वर के द्वारा उनको दिये गए, सभी वर्दानों के लिए धन्यवाद दे रहे हैं, आईए हम बड़ी भक्ति के साथ इस पवितर समारोह में भाग लें, अभी हम अपने सारे पापों के लिए पश्चिताब करें, ताकि इस पवितर ब्रद्धान को योग गरीती से अर्पित कर सकें, द्याय आचना के लिए हम गाना गास को, लिए उन्यवाद से लिए झाथान के लिए गपते। जया करो प्रभु येशु उप्रिदाता येशु बावी है हम शेड़ों में आए भूंकी ताता मां करो जया करो प्रभु येशु उप्रिदाता येशु जया करो प्रभु येशु उप्रिदाता येशु उप्रिदाता येशु जया करो प्रभु येशु उप्रिदाता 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 येशु उप्रिदात तुम्की ताता येशु। सर्विशक्ति मान इश्वर हम लोगों पर दया करे और हमारे पाप छमाकर हमको अनंत जीवन प्रदान करे। हम प्रात्न करे। है इश्वर। तुने अपने सेवक धर्माद्यक्ष तेलस्पोर काडिनल पीटो पोको। प्रेरितों की मंडली में गिने जाने और महा परोहितोंने का गौरव प्रदान किया। और अस्थान ये प्रजा का दाईत्व सौप था। अब तुने उसे अपने पास बुला लिया है। आएसे गृपाकर की स्वरग लोग में भी उनको पुरोहितों की मंडली का सानत्या प्राफ्थ हो। हम ये प्रात्ना करते हैं अपने प्रभु और तेरे पुत्रिय सुख्रिस्ट के द्वारा। जो तेरे तथा पुत्रात्मा के साथ एक इश्वर होकर युगान युग जीते और राज्य करते हैं। आमें। आमें। पहला पाग प्रज्या ग्रंथ अध्याय तीन पत्संख्याएं एक से नाव तक ईश्वर ने उन्हें होम बली की तरह स्विकार किया धर्मियों की आत्माएं ईश्वर के हाथ में है उन्हें कभी कोई कस्ट नहीं होगा मुर्ख लोगों को लगा कि वे मर गए हैं वे उनका संसार से उठ जाना घोर विपती मानते थे और यह समस्ते थे कि हमारे बीच से चले जाने के बाद उनका सर्वनाश हो गया है किन्तु धर्मियों को शान्ती का निवास मिला है मनुस्यों को लगा कि धर्मियों को दंड मिल रहा है किन्तु वे अमरत्व की आशा करते थे थोड़ा कस्ट सहने के बाद उन्हें महान पुरस्कार दिया जाएगा इश्वर ने उनकी परिक्षा ले और उन्हें अपने योग्या पाया है इश्वर ने घरिया में सोने की तरह उन्हें परक लिया और होम बली की तरह उन्हें स्विकार किया इश्वर के आगमन के दिन वे ठूठी के खेत में धधकती चिनगारियों की तरह चमकेंगे वे राष्टों का सासन करेंगे वे देशों पर राज्य करेंगे किन्तु प्रभु ही सदा सरवदा उनका राजा बना रहेगा जो इश्वर पर भरोसा रखते हैं वे सत्य को जान जाएंगे जो उसके प्रती इमानदार हैं वे बड़े प्रेम से उसके पास रहेंगे क्योंकि जिन्हें इश्वर ने चुना है वे कृपा तथा दया प्राप्त करेंगे यह प्रभु की वाने हैं इश्वर को धन्यवाओ में प्रभु के सामने चलता रहूंगा में जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा में जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा प्रभु न्याई और दयालो है हमारा इश्वर करुणा मैं है प्रभु दरिद्रो की रक्षा करता है मैंने सहे बन गया था और उसने मुझे बचा लिया मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा यद्यपी मैंने कहा मैं अत्यंत दुखी हूं तब भी मैंने भरोसा नहीं छोड़ दिया मैंने संकत में पढ़कर यह भी कहा था कोई भी मनुष्य विश्वास निये नहीं है मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा अपने भक्तों की मृत्यू से प्रभु को भी दुख होता है हे प्रभु मैं तेरा सेवक हूं तेरा दास हूं तुने मेरे बंदन खोल दिये मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा मैं जीवितों के देश में प्रभु के सामने चलता रहूंगा दूसरा पाट हम में से ना तो कोई अपने लिए ही जीता है और ना अपने लिए ही मरता है यदी हम जीते रहते हैं तो प्रभु के लिए जीते है और यदी मर जाते हैं तो प्रभु के लिए मरते हैं इस प्रकार हम चाहे जीते रहे या मर जाए हम प्रभु के ही है मसी इसलिए मर गए और जी उठे कि वह मृतकों तथा जीवितों दोनों के प्रभू हो जाएं हम सब इश्वर के नियायशन के सामने खड़े होंगे क्योंकि धन्ग्रंथ में लिखा है प्रभू यह कहता है अपनी अमर्ता की सौगंद हर घुटना मेरे सामने जुकेगा और हर कंट इश्वर को स्विकार करेगा इस से स्पर्ष्ट है कि हम में से हर एक को अपने अपने कर्मों का लेखा इश्वर को देना पड़ेगा प्रभू की वानी इश्वर को नियावाद अलेलुया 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 दीरी पितागे की पापाद आहो आरस राज के अधिकाली बनाओ जो संसार के कारण से उन लोगों के लिए तयार किया तयार आलेलूः आलेलुया आलेलुया प्रभु आप लोगों के साथ हो और आपकी आत्मा के साथ संत्योहन के अनुसार पवित्र सुसा मचार प्रभु तेरी बेगी वाद को अध्याए ग्यारा पदसंख्याएं सत्रह से सत्ताईस बिथानिया पहुचने पर येशु को यह पता चला कि लाजरूस चार दिनों से कब्र में हैं बिथानिया यरुसलेम से दो मील से भी कम दूर था इसलिए भाई की मृत्यु पर सम्वेदना प्रकट करने के लिए बहुत से यहुदी मार्था और मर्यम से मिलने आये थे जियों ही मार्था ने यह सुना कि येशु आ रहे हैं वह उनसे मिलने गई मर्यम घर में ही बैठी रही मार्था ने येशु से कहा प्रभू यदि आप यहां होते तो मेरा भाई नहीं मरता और मैं जानती हूँ कि अब भी आप इश्वर से जो कुछ मांगेंगे इश्वर आपको वही प्रेदान करेगा येशु ने उससे कहा तुम्हारा भाई जी उठेगा मार्था ने उतर दिया विश्वास करता हूँ वह मरने पर भी जीवित रहेगा मैं जानती हूँ कि वह अंतिम दिन के पुनुरुथान में जी उठेगा येशु ने कहा पुनुरुथान और जीवन मैं हूँ जो मुझ में विश्वास करता है वह मरने पर भी जीवित रहेगा और जो कोई मुझ में विश्वास करते हुए जीता है वह कभी नहीं मरेगा क्या तुम इस बात पर विश्वास करती हो उसने उत्तर दिया हाँ प्रभू मैं ड्रिड विश्वास करती हूँ कि आप वह मसी इश्वर के पुत्र है जो संसार में आने वाले थे प्रभू का सु समाचार हे प्रिष्टे इस्तुति हो अति माननिये महाधर्मध्यक्षगन भारत में संद पापा के राजदूत के प्रतिनिधी आलबेर्टो निपोलितानों अन्य मसीही समुदायों के धर्माध्यक्षगन प्रिये परोहित भाईयों प्रिये धर्म बहनों और पस्तित सभी माता पिता भाई बहनों और अति मेरे प्रिये बच्चों आज हम दुखे थिर्दै से स्वरिगिये आज बिशब तलिस फोर कारिनल पी टपो के दफन के मिश्चा और दफन की बिधी में भाग लेने के लिए यहां उपस्तित हुए हैं एक और हम उनके वर्दान पूर्ण जीवन के लिए ईश्वर को धन्यबाद दे रहे हैं तो दूसरी और हम उनकी आत्मा की अनन्त शान्ति के लिए ईश्वर से प्रात्ना कर रहे हैं दुख की ऐसी घड़ी में हमारे मन में विभिन प्रकार की विचार आते हैं और हिर्दे में नाना प्रकार की भावनाएं उत्पन होती हैं हम जानते हैं कि संसार की प्रत्येक श्रिष्टी ईश्वर से आती है और ईश्वर में लोट जाती है इसे कोई नहीं रोक सकता या विदी का विधान है हमारे प्रिय कार्डिनल इस संसार में आए और चार अक्टूबर को इस संसार से विदा हो गए या इश्वर की योजना और इश्वर की इच्छा के नुसार ही है आज में हमारे साथ नहीं है अतह हम आहत हैं हम दुखित हैं उनके साथ जो मानविये आत्मिये संबंद था वह एक तरह से तूट गया बिखर गया मन दिल में उनके प्रती जो आदर संब्मान की प्रविर्टी और भावना थी उन्हें उनके समच अब हम ब्यक्त नहीं कर सकते हैं उनके प्रती जो नैसरगिक आकश्ण था वह उनकी गहरी आधियात्मिक था उनकी सहज मिलन सारी था उनके ब्यक्तित्वा की सरल था उनकी नम्र था उनकी मानविये था उनकी सेवा भावना उनकी उदार था उनके वैराग्य उनकी मैत्री भावना आधी पर आधारी था इन्हें गुनों के कारण लोग उनकी और आकशित और प्रभावित होते थे वे तीक छनबुद्धी वाले थे कार्य कुशलता और कार्य लगनता उनकी खूवी थी अपने उत्तरदाइत्वा को वे निश्ठा पूर्वत निवाते थे वे दूर दर्शी थे और लोगों की आध्यात्मिक और लोकिक भलाई के लिए सासिक कदम उठाते थे इन्ही सब गुनों के कारण वे एक परोहित से धर्मादिक्ष बनाए गए धर्मादिक्ष से महाधर्मादिक्ष बनाए गए और फिर वे कार्डिनल के पद से भिभुशित किये गए कि अपुदित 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 अपुदित कि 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 प्रशासन के अधिकारियों ने हमारे धिवंगत कार्डिनल तेलस्पोर पी टोपो के उपर रास्ट्रिय जंडा पाना कर उन्हें राज्किय सम्मान से विभुशित किया है इसके लिए हम प्रशासन को धन्यबाद देते हैं जो कार्डिनल तोपो एश्वक के प्रथम अधिवासी कार्डिनल बने एक कार्डिनल के रूप में उन्होंने बिश्व भ्यापी कलीशिया और भारत की कलीशिया की सेवा की उन्होंने संपून कलीशिया के गवाई की उनकी बहुवित उपलवधियों के बारे में आपने सुना उनको सचमुच उन्होंने सचमुच प्रभू का मार्ग तैयार किया आज हम उनके दफन के मिस्सा और उनके पार्थवे शरीर को दफनाने के लिए या उपसित हैं आज की धर्मविधी काडियल के पार्थवे शरीर की इस धर्ती पर अंतिम यात्रा है हम दुखित हैं फिर भी प्रग्यागरंद के वचन से हम सांत्वाना पाते हैं जिसे हमने पाले पाठ में सुना प्रग्यागरंद के तीसरे अध्याय में वचन कहता है धर्मियों की आत्माएं ईश्वर के हाथ में हैं उन्हें कभी कोई कस्ट नहीं होगा आगे वचन कहता है हमारे बीच से चले जाने के बाद धर्मियों का सरबनास नहीं होता बलकि उनको शान्ती का निवास मिलता है आगे वचन कहता है वे अमरत्व की आशा करते थे थोड़ा कस्ट साने के बाद उन्हें महान पुरसकार दिया जाएगा प्रज्यागरंत और भी बहुत अच्छे वचन कहता है काडिनल टुपो धर्मी व्यक्ती थे वे अमरत्व अर्थात अनंत जीवन पर आस्था रखते थे और उसकी आशा करते थे कई महिनों की बीमारी के कारण उन्हें कस्ट साने पड़े अब उन्हें शांती का निवास मिला है अब उन्हें महान पुरसकार मिला है मेरी समझ में काडिनल की बीमारी और लाचारी उसकी पीड़ा और वेदना ईश्वर के वरदान थे वास्तव में वे महान वरदान थे सांसारी को दुनियाई दृष्टी में उनकी भीमारी को दुर्भाग्यपूर माना जाएगा लेकिन याद कीजिए हमारे प्रभू ने कहा है जो मेरा अनुसरन करना चाहता है वार रोज अपना कुरूष उठाकर मेरे पीचे हो ले कार्डिनल के लिए बीमारी एक बड़ा कुरूष था जिसे उसने ड्होया और प्रभू के साथ दुख भोगा कार्डिनल ने प्रभू के दुख भोग और प्रभू के कुरूस के वलिदान में भाग लिया और प्रभू का सहयोगी बनकर प्रभू के मुक्ती कारिय में भाग लिया इस तरह ईश्वर ने कार्डिनल को आध्यात्मिक वरदान दिया दूसरी बात है कि कार्डिनल की बिमारी से उसे जो पुन्यफल प्राप्थ हुए उससे उसके सारे पापों की छमा मिल गई वे पूर्ण रूप से शुद्ध और परिशुद्ध हो गए मन्ने के बाद उन्हें शदक आगनी में ठहरने रुकने की जर्रत नहीं पड़ेगी मेरा बिश्वास है कि या आत्मा पूर्ण रूप से शुद्ध रही और वे सीधे स्वरक्षदारे आज के दूसरे पाठ में हमने रोमियों के नाम संद पालुस के पत्र से वचन को सुना वचन काता है हमें से कोई ना तो अपने लिए जीता है और ना अपने लिए मरता है जदी हम जीते हैं तो प्रभू के लिए जीते हैं और अगर हम मरते हैं तो प्रभू के लिए मरते हैं इस प्रकार हम चाहें जीते रहें या मर जाएं हम प्रभू के हैं हम निश्टित रूप से कह सकते हैं कि काडिलन ने अपने लिए नहीं वरन प्रभू की महिमा के लिए और ईश्वरी संतान की सेवा के लिए अपने आपको फून रूप से समर्पित किया। उसका जीवन और मरन प्रभू में समर्पित था। उनमें धन संपत्ती, मान मर्यादा, शक्ती सत्ता आदी की कोई लालसा नहीं थी। उनका एक मात्र लक्ष्य था प्रभू की महिमा के लिए जीना और प्रभू के लिए मरना। संपालुस के शब्दों में वे आंतरिक रूप से दूराते थे। मैं चाहता हूँ कि मसी को जान सकूँ, जान लूँ, उनके पनुर्थान के सामर्पित का अनुवाव करूँ और मिर्थ्यू में उनके सद्रिश बन कर उनके दुख्भोग का साभागी बन जाओं, जिसी से म मैं किसी तरह मिर्थकों के पनुर्थान तक पहुंच सकूँ, फिलिप्यों के नाम संपालुस का पत्र तीसरा ध्या, दस और घ्यारा, आज के सु समचार में हमने प्रव येशु के वचन को सुना, वे बेथानिया गाउं में लाजरुस की बाहन मर्था से काते हैं, पनुर् जो मुझ में विश्वास करता है, वा मरने पर भी जीवित रहेगा, और जो मुझ में विश्वास करते हुए जीता है, वा कभी नहीं मरेगा, हमारे प्रवु का काना, हमारे प्रवु काना चाह रहे हैं, कि वे ही जीवन हैं, वे ही आत्मा के जीवन हैं, इस धर्ती पर शरी का जीवन और मरने के बाद भी उन ही प्रभु का जीवन मनुश्की आत्मा में रहता है। जो ब्यक्ति प्रभु पर विश्वास करता और उसकी शिख्चाय के उसार जीवन यापन करता है तो यदश Being वा शारिरिक रूप से मर जाता तथा पिवा आत्मिक रूप से जीवित रहता है जीवित रहता है अनंतकाल तक जो अब्यक्ति प्रभु पर विश्वास नहीं करता और प्रभु के प्रेम की शिक्षा के अनुसार नहीं चलता वह आत्मिक रूप से मर जाता है इश्वर से उसका संबन्ध कट जाता है हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि काडिनल ने प्रभु येशुप पर जो पनुरुथान और जीवन है पूरा विश्वास किया और उसकी शिक्षा को अपने जीवन में निश्ठा पूर्वक अमल किया अतशारिरिक रूप से मरकर भी वे जीवित हैं उनकी आत्मा ने पनुरुथान प्राप्त किया और अब कभी नहीं मरेगी वहां सदा जीवित रहेगी अपने जीवन काल में कार्डिनल माता मर्यम की भक्ती करते रहते थे उन्होंने उसे अपनी प्यारी माता के रूप में आदर सम्मान किया वे अपने को माता मरियम के प्रिये पुत्र के रूप में मानते थे इसके साथ ही वे कलीशिया के प्रती पवत्र युकरिस्त के प्रती और कलीशिया की दैनिक प्रात्नाओं के प्रती बिश्वस्त और निश्ठवान थे इसके साथ ही वे कौलकात्ता की संत मधर तिरिसा के परमवक्त थे वे मधर तिरिसा से कई बार मिल चुके थे और उनकी चरचा अक्सर किया करते थे उन्हों ने अपने इच्छा अब्यक्त करते हुए कहा था कि मरने के बाद उसे कैथिडिरल में संत मदर तिरेसा की मुर्ती के सामने दपनाय जाए अता उसकी इच्छा को पूरी करते हुए उसके पार्थवी शरीर को मदर तेरा से तेरेसा की मूर्ति की नीचे ही दपनाये जाएगा प्रिये भाई और वानो हम कार्डिनल के धार्मिक पौरोहितिक और धर्मादिक चिये जीवन और उसके सभी प्रेरितिक और परवकारिक कार्यकलापों के लिए ईश्वर को धन्यबाद देते हैं उनके माध्यम से ईश्वर ने असंक्या लोगों को आशिरवाद दिया है इसके लिए भी हम ईश्वर को धन्यबाद देते हैं और प्रात्ना करते हैं कि ईश्वर उन्हें अनंत जीवन और अनंत शान्ती प्रदान करें आमिन प्रिये भाईयों अंबहनों हम धार्मिक अनुस्ठान की प्रिक्विया में आगे बढ़ रहे हैं अभी हमने ईश्वर के बचन को सुना हम धन्यबाद देना चाहेंगे जार्खन सरकार माननिये मुक्पंत्री स्री हेमन सोरिन और पुरी कैबिनेट और पुरी सरकार को कि उन्हों ने हमारे महमहीम कार्डिनल तेलिस्पोर को राज के सम्मान दिया है धार्मिक प्रतिस्ठान आगे बढ़ते रहेंगे अभी राज के सम्मान के रूप में मैं अनुरोध करूंगा कि वे गार्ड और पॉनर प्रस्तुत करें इसके पश्चात हम अपने जो धार्मिक प्रक्रिया है मिस्ठा के आगे भाग उससे हम जारी रखेंगे अगले 35-40 मिनट में लगभग मिस्ठा समाप्थ हो जाएगी उसके पश्चात भाले डिक्टरी फांक्शन होंगे तब मैं आगरा करूंगा हमारे प्रशाशन की अधिकारियों से कि वे उन्हें राज की सम्मान दें जडितान लगग मिस्थफ ज राज की सम्मान की सम्मान की इंग धिक्वाला टाज की त 01.12. संगल नगय की त में ऊगई गज की त अे अगन. झाल झाल आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपको बहुत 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 धन्यवाद बहुत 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 इन्यवाद दिन्हों से घर स माइब लुप डिन दिन्हों मानी जी सांसत धन्यवाद अब यह मिस्सा के अगली करी में आगे बढ़ेंगे शरहावा का कीट गाएंगे शरहावा का कीट गाएंगे का किट गाएंगे बाएंगे शर्चा जाएंगे शर्चा आप सब्सक्रणा शर्चा यह गाएंगे अब इधर वी आपे में थी अचाकेव बाएंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जो है मेरा, सो है मेरा, राक्रस्वा, लोटी के साथ जो है मेरा मन, कर दो इसे पावन, के रिचाया, सुन्धर बने जीवन मिस्सा बलिदान के महतपूर्ण भाग में प्रवेश कर रहे हैं इसलिए स्रधा और भक्ति पूर्वक इस भाग में हम लोग समलित होंगे जो जो सम्मान देना चाहते हैं, स्रधान जली देना चाहते हैं कुछ ही समय आपके लिए दिया जाता है आप स्रधान जली के इस भाग को जल्दे से जल्दे समाप्त करें कुछ है इसी के साथ में स्रधान जली के ये भाग समाप्त होते हैं इसलिए पुना हम लोग धार्मिक गार्ड ओफ ओनर दिया जा रहा है प्रसाशन की ओर से कि पुन। कि अस्राख मैं नक बाद थेखं कि अस्तरच के हुई है झाल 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 आल झाल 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 आल झाल झाल आल झाल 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 है आल झाल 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 आल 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 आल